हाँ जी बच्चों, गुड इवनिंग। बिल्कुल वीडियो डिलीट कर दिया था मैंने MERGER AND ACQUISITION का, और डिलीट इसलिए किया था क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स थी बीच में। किसी बच्चे ने मुझे कहा कि सर वीडियो एडिट ठीक से नहीं हुआ था, ठीक है अभी अपलोड कर रहा हूँ। इतने कॉल, इतने मैसेजेस, सर प्लीज़ अपलोड कीजिए। भाई मैं तो आप ही के लिए कर रहा हूँ ना, हंड्रेड परसेंट करूँगा। और जब कर ही रहा हूँ सेकंड टाइम तो एक न्यूज और म्यूचुअल फंड भी जल्दी ही आएगा, ठीक है। थैंक यू, बाद में बोल देना, म्यूचुअल फंड पक्का आएगा एक दो दिन में, थोड़ा सा टाइम मुझे दीजिए। और बस यही बोलना था। वीडियो अब आपके सामने है, थोड़ा सा, अ, थोड़ा सा जैसे मैं छोड़ो, आप कर लेना। म्यूचुअल फंड जल्दी से आने वाला है, एक दो दिन में म्यूचुअल फंड भी आएगा, बच्चों की डिमांड है, मैं पूरी करूँगा। उसके बाद कुछ नहीं बचा। अगर आप बोल रहे हैं सर और भी कुछ कर दो, तो अब कुछ नहीं बचा बेटे करने के लिए, सफिशिएंट। थैंक यू। चलो देखते हैं MERGER। हाँ जी, गुड इवनिंग। आज बहुत दिनों बाद हम लोग मिल रहा है और एग्ज़ाम के बाद अभी मिल रहा है। सर बीच में आपके वीडियो नहीं आए, हाँ थोड़ा सा मैं बिजी हो गया था, क्लासेस जो है रिकॉर्डिंग चल रही है, न्यू रिकॉर्डिंग चल रही है, इसी वजह से। कोई शक ही नहीं कि पेपर बहुत अच्छा नहीं गया है, न्यू सिलेबस का होता है। तो आने की वजह क्या, आने की वजह यह है बेटे क्योंकि बच्चों ने परेशान परेशान में रिक्वेस्ट किया है कि सर हमें MERGER AND ACQUISITION चाहिए, और बड़ी मुश्किल से टाइम निकाल कर मैं MERGER AND ACQUISITION का रिवीजन वीडियो अभी लेकर आया हूं आपके साथ। और सर इसके बाद एक ही चैप्टर बचता है जिसका नाम है म्यूचुअल फंड, उसका क्या है ही सात आठ घंटे का चैप्टर होगा, उसका अगर मैं रिवीजन भी करवाऊँ तो क्या ये फ़ायदा नहीं है। तो प्लीज़ सर आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि म्यूचुअल फंड खुद से कर लोगे। मैं जो करवाऊँगा उसका नाम क्या है, उसका नाम है MERGER AND ACQUISITION। MERGER AND ACQUISITION ये टॉपिक डिस्कशन होगा आज की क्लास में। और वैसे तो इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए थी, पर चलो ठीक है, बहुत सारे बच्चों को हो जाता है थोड़े बहुत क्वेश्चंस में प्रॉब्लम। तो चलो जी आज की क्लास में वही कोशिश की मेरी ये रहेगी बच्चों की कॉन्सेप्ट्स जो है ऐसे को, ऐसा नहीं है कि इसमें क्वेश्चंस नहीं होंगे, क्वेश्चंस तो हो गए, प्रैक्टिस मैनुअल। अच्छा एक और बड़ी समस्या आ गई थी इस अटेम्प्ट में जो जिन बच्चों का एग्ज़ाम था कि क्वेश्चन सर थोड़ा सा अब हम लोगों को पीएम, एसएम, आरटीपी, एमटीपी और जो भी कुछ करते हैं हम आईसीएआई का मटेरियल, इसके अलावा भी कुछ हमें करना चाहिए।
तो मैं तो यही कहूँगा सर जी कॉन्सेप्ट्स पर फोकस करो, क्वेश्चंस फिर कोई भी आ जाए, पर फिर भी हमें नए क्वेश्चंस भी तो होना चाहिए। तो इस बार जो मेरा रिकॉर्डिंग चल रहा है उसमें हमारा P M, S M, R T P, M T P के अलावा बाहर से भी क्वेश्चन मैंने अडॉप्ट कर दिए। कहाँ से, मैं प्रमोशन के चक्कर में नहीं, अभी बात करते, टाइम नहीं है आपके पास, MERGER AND ACQUISITION बात करते। ठीक है जी, क्या होता था मर्जर? सर मर्जर ये होता था कि यार सर ऐसा है कि हम अपना बिजनेस स्टार्ट करें और इनिशियल स्टार्ट करें शुरू से, जैसे आप सीए बन गए, शुरू से कोचिंग स्टार्ट कर रहा है और फिर आप खूब मेहनत कर रहा है, वो पुराना चीज़। भाई ऐसा काम करो कि ऑलरेडी कोई कोचिंग क्लास को मर्ज कर लो, अपने खुद परचेज कर लो। अगर एक कंपनी को कोई काम करना है और वो शुरू से उस काम में लगे तो बहुत टाइम लगता है। एग्जिस्टिंग कंपनी को ही भाई परचेज करो और काम करो यार। Exactly this is merger. Merger करने से फायदा है। बस यही कुछ था, तो बहुत ज़्यादा डिटेल में मैं समझाने की कोशिश नहीं करूंगा आपको। रिवीजन जो चलेगा वही जो मेरी ओल्ड रिकॉर्डिंग है उसी का मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा हूँ, उसी से मैं करवाने वाला हूँ। तो क्या है आखिर मर्जर? सर थ्योरी, थ्योरी नहीं बेटे, ऐसी बस स्टार्ट कर रहे हैं ना। तो मैंने कहा मर्जर क्या है, एक inorganic growth. It means merger क्या है, एक शॉर्टकट, और शॉर्टकट है एकदम से बढ़ने का शॉर्टकट है मर्जर, खरीदो बढ़ जाओ। अच्छा, तो ये शॉर्टकट से क्या आपको पैसे ज्यादा देने पड़ते हैं? यस, किसको? टारगेट कंपनी को जितनी उसकी वैल्यू है उससे हमें थोड़ा सा ज्यादा ही देना पड़ता है, प्रीमियम पे खरीदना पड़ता है। और इसको जस्टिफाइड वगैरह करते हैं, एनर्जी वगैरह ये देखते हैं। This is merger. ठीक है सर, तो ये सर वैसे क्या समझाया मैंने, समझाया कुछ नहीं, बस मैं आपको स्टार्ट कर रहा हूँ मर्जर स्टार्टिंग। अब साहब मर्जर में क्या आता है? मर्जर में एक तो होता है स्वैप रेशियो से रिलेटेड क्वेश्चंस। It means मैं सामने वाली कंपनी को अगर मर्जर करने, परचेस करने की कोशिश कर रहा हूं, दो ही तरीके से सामने वाली कंपनी को खरीदा जा सकता है। पहला कैश डील, it means मैं सामने वाली कंपनी से, सामने वाली कंपनी को मैं कोई एक नाम दूं, वेंडर कंपनी। सर आप, अ, अमलगमेटिंग कंपनी, ट्रांसफरिंग कंपनी, वो नहीं, सीधा मैं बोल रहा हूँ वेंडर कंपनी, सीधे सीधे मुझे। अगर मैं हूं परचेसिंग कंपनी, मुझे सामने वाली कंपनी को खरीदना है तो साहब दो ही तरीके हैं, या तो उनके शेयर होल्डर से बोलूं पैसे लो भाई और अपने शेयर्स मुझे दे दो, this is cash deal.
दूसरा तरीका क्या होता था कि उनके शेयर होल्डर को मैं बोलूं कि आप अपने शेयर्स के बदले में मुझसे मेरी कंपनी के शेयर ले लीजिए, this is amalgamation, इसको आप बोलते थे। दिस इज, हम क्या बोलेंगे यहाँ, स्टॉक डील। तो डील कितने तरीके से, cash deal, stock deal. Cash deal का क्वेश्चन है नहीं है, इट मीन्स ये यहाँ सिंपल सा है कि मुझे सामने वाली कंपनी को खरीदना है तो उनके शेयर होल्डर्स को उनके शेयर्स के बदले में, उस कंपनी के शेयर्स के बदले में मैं अपनी कंपनी के शेयर्स दे दूं। यही पूरा की पूरा खेल मर्जर में है, और कुछ नहीं है मर्जर। ठीक है, तो बस वही समझाने की कोशिश कर रहा हूं। बस इसमें यह सवाल आता था कि सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर को वेंडर कंपनी के शेयर के बदले में हम परचेसिंग कंपनी कितने शेयर्स देंगे, this is share exchange ratio. अच्छा, तो शेयर एक्सचेंज रेशियो बोलिए या स्वैप रेशियो बोलिए, और यही हमें पहला नंबर पे ये निकालना पड़ता है। और शेयर एक्सचेंज रेशियो आपने ऑलरेडी सीए इंटर में पढ़ा हुआ है, अमलगमेशन में पढ़ा हुआ है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 14 में कुछ नहीं है। मतलब बेस बहुत सारे हो सकते हैं, किस किस जनरली किस बेसिस पे होता है, तो आपको तीन बेसिस याद रखना पड़ेगा, एक मार्केट प्राइस बेसिस और एक अर्निंग पर शेयर बेसिस और इंट्रिंसिक वैल्यू बेसिस। और स्वैप रेशियो का फॉर्मूला है, शेयर एक्सचेंज रेशियो का फॉर्मूला है MPS of vendor company divided by MPS of purchasing company. अगर ईपीएस के बेसिस पे निकाल रहे हो तो EPS of vendor company divided by EPS of purchasing. मतलब सर बात सीधी है कि ऊपर हमेशा आपको वेंडर कंपनी को ही रखना है। जी सर, सिर्फ एक बैंक वाला क्वेश्चन है जिसमें वहां बात करेंगे। ऊपर हमेशा जब भी शेयर एक्सचेंज रेशियो निकालोगे ऊपर हमेशा क्या रहेगा, वेंडर कंपनी के ही शेयर की वैल्यू रहेगी, चाहे वो वैल्यू इंट्रिंसिक वैल्यू है, चाहे वो वैल्यू मार्केट वैल्यू है, चाहे वो अर्निंग पर शेयर है। ऊपर हमेशा वेंडर कंपनी, नीचे हमेशा परचेसिंग कंपनी। सर ये तो रटवा रहा हूँ बेटे, रटवा नहीं रहा हूँ, आपको रिवीजन करवा रहा हूँ। कॉन्सेप्ट मैं आपसे ऑलरेडी डिस्कशन कर चुका हूँ सर, फिर भी एक ये फॉर्मूला है क्या बेटे? फॉर्मूला नहीं, कॉमन सेंस है। कॉमन सेंस ये हुआ कि सामने वाली कंपनी में, मतलब वेंडर कंपनी के शेयर की कीमत है बीस रुपए, सामने वाले शेयर होल्डर के पास बीस रुपए का एक शेयर है और मेरी कंपनी के दस दस रुपए के शेयर है, तो बताओ भाई वो एक शेयर के बदले में मुझसे मेरी कंपनी के कितने शेयर लेगा? दो। सीधी सी बात है, एक बीस रुपए के शेयर के बदले में मेरी कंपनी के तो दस दस के दो शेयर लेगा ना, तो शेयर एक्सचेंज रेशियो क्या आ गया, बीस डिवाइडेड बाय दस।
सामने वाली कंपनी के शेयर की वैल्यू डिवाइडेड बाय दस, तो आंसर क्या आएगा? टू इस टू वन, दो के बदले में एक शेयर। ठीक है, ओके सर। तो मैं एक समझाने की कोशिश कर रहा था आपको कि शेयर एक्सचेंज रेशियो जो निकाला जाएगा जनरली पूछा जाएगा तीन बेसिस पर, मार्केट प्राइस बेसिस, ईपीएस और इंट्रिंसिक वैल्यू। ठीक है सर, ये इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है? इंट्रिंसिक वैल्यू बोल दो या नेट एसेट वैल्यू बोल दो, बात एक ही है। और इंट्रिंसिक वैल्यू क्या बोल, क्या होता है? तो इंट्रिंसिक वैल्यू के विषय में मैंने आपको समझाया था sir, assets minus outside liability. नहीं, आप ऐसा बोल सकते हो, मैं ऐसा बोल रहा हूं, अगर सामने वाली कंपनी को, वेंडर कंपनी को अभी की अभी बंद कर दिया जाए तो इक्विटी शेयर होल्डर को कितना पैसा मिलेगा। अब बंद करने का मतलब सर सारी एसेट्स बेचोगे? यस, सारी एसेट्स बेचोगे। सर लायबिलिटी का भी पेमेंट करेंगे? जी। और क्या प्रेफरेंस शेयर होल्डर का भी पेमेंट करेंगे? हाँ। मेरा स्टेटमेंट क्या था, अगर वेंडर कंपनी को अभी की अभी बंद कर दिया जाए तो इक्विटी शेयर होल्डर को कितना पैसा मिलेगा? तो भाई इक्विटी से पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर को पैसा देना पड़ेगा, उसके बाद ये पैसा बचेगा और ये किसको मिलेगा? इक्विटी शेयर होल्डर को। तो एक शेयर पे साहब, चाहे कंपनी आज बंद हो जाए, एक शेयर पे मिनिमम हमको इतना पैसा मिलेगा ही मिलेगा। This is intrinsic value per share, इसी को net asset value per share भी बोलते हैं। और ये कुछ आप म्यूचुअल फंड में भी पढ़ते हो, एनएवी। खैर म्यूचुअल फंड की तो बात ही ना करें। ऐसे ही आप बुक वैल्यू पर शेयर भी निकाल सकते हो। Book value per share, book value अगर मैं कहूं बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी क्या होता है, बुक वैल्यू, तो इक्विटी मैं बोलता हूं तो इक्विटी में क्या आता है? इक्विटी में कभी भी अकेला इक्विटी नहीं बोला जाता, रिजर्व एंड सरप्लस बोला जाता। मेरी बात समझना, अगर मैं बोल रहा हूं face value of equity shares कितना, फेस वैल्यू आपको पता है। अगर मैं बोल रहा हूं book value of equity share कितना, तो बुक वैल्यू कभी भी बोलूंगा तो ये दोनों प्लस होते हैं साहब, ये इस पे सिर्फ इक्विटी का हिस्सा होता है। अधिकार किसका होता है? रिजर्व एंड सरप्लस इक्विटी का। तो अगर मैं बोल रहा हूं बुक वैल्यू पर शेयर, तो कभी भी इन दोनों को प्लस किया जाता है और इन दोनों को प्लस कर कितने हैं तो क्या कहलाता है वो? नेटवर्थ कहलाता है। नेटवर्थ बोल दो या क्या मैं बोल दूं, book value of equity divided by number of equity share करूंगा तो ये आ जाएगा बुक वैल्यू पर शेयर। और इसके हिसाब से भी शेयर एक्सचेंज रेशियो हो सकता है। 99% में net asset value per share और बुक वैल्यू पर शेयर एक ही होता है अगर एसेट्स की वैल्यू चेंज नहीं हो रही है तो। खैर मुझे ज्यादा रिसर्च नहीं करवाना है।
क्या शेयर एक्सचेंज रेशियो समझ में आ गया? हाँ सर। हाँ, कभी-कभी क्वेश्चन में कहेगा कि यार हम 50% एमपीएस बेसिस पे ले रहे हैं, 25% ईपीएस बेसिस पे ले रहे हैं और 25% इंट्रिंसिक वैल्यू, तो ठीक है वेटेड एवरेज कर लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में है। क्या एक आध एग्जाम्पल हो जाए अच्छा वाला? जी सर, तभी तो मजा आएगा। ये रहा एग्जाम्पल, और सुनो अच्छा एग्जाम्पल है। अब मैं आपसे एक बात बोल रहा हूँ, सुनो, अगर आप बेटे इस एग्जाम्पल को कर लेते हो बच्चे, तो इस एग्जाम्पल को करोगे तो कम से कम 50% क्वेश्चंस प्रैक्टिस मैनुअल के आपसे बन जाएंगे, 50% बन जाएंगे सिर्फ इसी एग्जाम्पल के दम पर। ठीक है सर, देखिए क्या, यस एग्जाम्पल में ऐसा है, दो कंपनी है, A limited B limited, number of shares कितने हैं इसके 1 लाख और इसके है 40,000। ठीक है, अर्निंग आफ्टर टैक्स भी दिया है 5 लाख और 80,000। इसका मतलब है साहब कि 5 लाख रुपए कमा रहा है, कितने शेयर्स पर कमाया जा रहा है 1 लाख, तो अर्निंग पर शेयर आ गया 5 और 80,000 डिवाइडेड बाय 2। ठीक है, प्राइस अर्निंग रेशियो है 10 और 6। क्या मुझे आपको रिवीजन क्लास में प्राइस अर्निंग रेशियो समझाने की जरूरत है? नहीं सर, उतना टाइम ही कहाँ है हमारे पास। बिल्कुल सही बच्चे। तो अगर मैं ईपीएस को मल्टीप्लाई कर दूं प्राइस अर्निंग रेशियो से तो ये क्या आ जाएगा, मार्केट प्राइस पर शेयर। ईपीएस को मतलब ये आ गया मार्केट प्राइस पर शेयर। यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब साहब हो क्या रहा, बोले A limited wants to take over. किसको टेक ओवर करना चाहते हैं? बी लिमिटेड को। ए लिमिटेड हमारे हिसाब से कौन सी कंपनी हुई? परचेसिंग। और बी लिमिटेड कौन सी कंपनी हो गई? Vendor company. और ए लिमिटेड किसको परचेस करना चाहती है? बी लिमिटेड को परचेस करना चाहती है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। बोले साहब शेयर एक्सचेंज रेशियो इस बार कैलकुलेटर नहीं करना। जब वो सर अभी तो आपने कैलकुलेशन समझा है कि ऐसे निकाला जाता है, मेरी बात सम-, समझ। अगर क्वेश्चन बोलेगा कि इस बेसिस पे निकालो तो हम निकालेंगे। अगर डील हो चुकी है पहले कि साहब इतने के बदले में इतने शेयर देंगे तो बस हो गए ना यार, हम क्यों चैलेंज करें। तो उन्होंने कहा हम देंगे, कौन? ए लिमिटेड, आधा शेयर कितने के बदले में? एक शेयर। मैं सामने वाली कंपनी के एक शेयर के बदले में आधा शेयर दूंगा। सर आधा शेयर देंगे मतलब, मतलब नहीं समझा रहा हूं, दो के बदले में एक साहब, अभी मतलब समझने का टाइम भी नहीं। आधा शेयर दिया जाएगा एक के बदले में, मतलब point five is to one. ठीक है, हो गया पहला पॉइंट। धीरे धीरे करना इसको।
Calculate number of shares to be issued by A limited to shareholder of B limited. साहब बी लिमिटेड के शेयर होल्डर को हम कितने शेयर्स इश्यू करेंगे, कितने शेयर्स हैं? बोले चालीस हजार, चालीस हजार। जब एक के बदले में हम दे रहे हैं आधा शेयर तो बोलो चालीस हजार के बदले में कितना, बीस हजार। और हद हो गई, इसका भी फॉर्मूला है, number of share to be number of shares of vendor company divided into share exchange ratio, तो आंसर कितना जाएगा, बीस हजार शेयर। समझ में नहीं आता, ठीक है, ये तो कुछ था ही नहीं क्वेश्चन। आगे post merger EPS, post merger EPS ये पूछता है बेटे, पूछता है। तो सोनो मर्जर के बाद पांच लाख तो हमारी कंपनी की कमाई हो ही रही थी, पांच लाख रुपए कमा ही रहते सर जी, और सामने वाली कंपनी को क्योंकि आपने खरीद लिया तो उस वो जो कमा रहा है वो तो कम से कम कमाएंगे ही कमाएंगे। It means अगर हम सामने वाली कंपनी को खरीद रहे थे तो हमारी जो अर्निंग होगी अब पांच लाख नहीं होगी, पांच लाख अस्सी हजार होगी। सीधी सी बात है, पांच लाख अस्सी हजार, पांच लाख अस्सी हजार। पर अब सिर्फ हम ही नहीं हैं, इस अर्निंग को बांटने के लिए इस अर्निंग का जो शेयर बटेगा वो सिर्फ एक लाख शेयर्स पे नहीं बचेगा, बटेगा। बोले एक लाख तो हम हैं पहले से, प्लस हमने नए शेयर्स भी तो इश्यू किए सामने वाली कंपनी, और कितने शेयर? बोले बीस हजार। तो टोटल अब कितने लोगों में बचेगा, बटेगा एक लाख बीस हजार। तो बोलो कितना आ गया, four point eight three three post merger EPS. अगर सर ये नहीं पूछा, डायरेक्ट ये पूछा तो दिक्कत नहीं है, हम दोनों को जोड़ लेंगे, एक लाख और सामने वाली कंपनी में शेयर्स कितने, चालीस हजार इंटू पॉइंट फाइव कर देंगे तो भी आंसर वही आएगा। हाँ सर ये तो ठीक है ना, हो गया ये, ठीक है। This is post merger EPS. अगर मैं पोस्ट मर्जर ईपीएस का फॉर्मूले की बात करूं, फॉर्मूला दोनों की अर्निंग जोड़ोगे जिसको बोलेंगे कंबाइंड अर्निंग, और फिर क्या जाएगा टोटल नंबर ऑफ शेयर्स, तो आ जाएगा पोस्ट मर्जर। ठीक है, ये तो सिंपल था। अब साहब ईपीएस पे क्या फर्क पड़ेगा, तो बात सुनो बेटे, ए लिमिटेड का पहले ईपीएस कितना था, पांच रुपए, this is EPS before merger, और आफ्टर मर्जर कितना हो गया, 4.833। तो यार ए लिमिटेड आपका तो ईपीएस डिक्रीज हो गया साहब, ईपीएस कम हो गया, आप गलत डील किए हो। बी लिमिटेड की बात करो, बी लिमिटेड का पहले ईपीएस कितना था सर, बी लिमिटेड तो फायदे में है सर, बी लिमिटेड का ईपीएस था दो रुपया और अब ईपीएस है 4.833, ये तो फायदे में है बेटे। नहीं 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 नहीं, ध्यान से सुनो, पहले दो रुपए कमाते थे एक शेयर पर, एग्री। अब वो एक शेयर आपका एक शेयर नहीं, वो आधा हो गया, आधा। तो आप ये नहीं बोल सकते कि आपने 4.833 पूरा कमाया, आपके पास तो आधा ही शेयर है, एक गया दो गए पर आधा ही शेयर तो आया, दो रुपया गया पर आधा ही शेयर तो आया। इट मीन्स इस ये पूरी कमाई नहीं मिलेगी आपको, अब आधे शेयर की ही कमाई मिलेगी। बात समझ में आ रही है ना? हाँ सर, ये हमने किया था, इसको बोला जाता है इक्विवेलेंट ईपीएस। तो हम क्या करेंगे, 4.833 इंटू क्या कर देंगे, शेयर एक्सचेंज रेशियो, तो ये आ जाएगा। हाँ नो डाउट इनका ईपीएस क्या हो गया, बढ़ गया। ठीक है सर, यहां तक बात, ये डिक्रीज हो गया, ये इंक्रीज हो गया। अगर मैं मर्जर की बात करूं कि ईपीएस, वो पूछेगा नहीं कि मर्जर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसके एंगल से नहीं करना चाहिए, इसके एंगल से करना चाहिए, पर वो ऐसा फंसाएगा नहीं कभी भी क्वेश्चन में। ठीक है सर, हो गए, ठीक हो गया। उसके बाद post merger market price, market price कैसे निकालोगे सर? पोस्ट मर्जर ईपीएस निकला है और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे post merger price earning ratio. Merger के बाद का प्राइस अर्निंग रेशियो क्या दिया रहेगा क्वेश्चन में, क्या हम निकाल सकते हैं? कोई नहीं बता सकता मर्जर के बाद का प्राइस अर्निंग रेशियो क्या होगा, पर बता दिया है इसमें, इस क्वेश्चन में बता दिया कि मर्जर के बाद होगा प्राइस अर्निंग रेशियो 15 टाइम्स। सर मान लो नहीं बताता तो, नहीं बताता तो हमें एज्यूम करना पड़ता कि जो परचेसिंग कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो है वही मर्जर के बाद सेम रहेगा। बात समझ में आ रही है? हालांकि ये गलत है पर ठीक है, जो भी है करना पड़ेगा बेटे। तो क्या करोगे, पोस्ट मर्जर एमपीएस कैसे निकालोगे? वो ऐसे निकलेगा, ये क्या दिया है, ईपीएस कब का है, मर्जर के बाद का, मल्टीप्लाई किससे करोगे, 15 से, तो ये आ जाएगा साहब आपका पोस्ट मर्जर एमपीएस। ठीक है, कोई समस्या नहीं इसमें। उसके बाद क्या मांगा, impact on MPS of merge. MPS market price per share पे कोई फर्क पड़ा है क्या, देख लेते हैं। मर्जर से पहले मार्केट प्राइस कितना था, 50। यहाँ एक नोट लिखा, अगर post merger price earning ratio is not given then price earning ratio before merger of purchase company should be used. ठीक है ना भाई, कोई दिक्कत नहीं। मर्जर के पहले का एमपीएस था 50, मर्जर के बाद का एमपीएस आ गया 72.5। तो क्या ए लिमिटेड फायदे में है? यस, एमपीएस बढ़ गया 22.50। मर्जर से पहले बी लिमिटेड का के शेयर का प्राइस था बारह रुपए, सिर्फ बारह रुपए। और मर्जर के बाद सुनो, इक्विवेलेंट करना पड़ेगा, 72.5 इंटू पॉइंट फाइव, तो ये आ गया। क्या ये दोनों बढ़ गए? हाँ सर, दोनों के दोनों बढ़ गए। तो क्या हमें मर्जर कर लेना चाहिए? यस। लेकिन सुनो, ये बढ़ा क्यों मालूम है? क्योंकि पंद्रह रुपये ये मैंने ना जानबूझ के बढ़ाकर लिख दिया है। एक्चुअल में देखो ना बेटे, यहाँ दस है और यहाँ छः है, पर सीधा मैंने पंद्रह कर दिया तो पक्का यार ये वैल्यू तो ज़्यादा आएगा, और ये वैल्यू ज़्यादा आएगा तो इसको भी फायदा दिखाएगा, इसको भी फायदा दिखाएगा। खैर हमें नहीं करना, ये दिया रहेगा आपको क्वेश्चन। ठीक है सर, यहाँ तक तो हो गया। इट मीन्स बेटे ये समझ लो, मैंने कहा ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। मांगेगा क्या, शेयर एक्सचेंज रेशियो दे दिया रहेगा, ये बोलेगा तो हम निकाल लेंगे। नंबर ऑफ शेयर्स ये हमको आता है, पोस्ट MERGER ईपीएस ये भी आएगा, combine earning divided by number of shares, EPS पे इंपैक्ट तो before merger EPS, after merger EPS, post merger MPS निकाल लेंगे, प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई कर देंगे, इंपैक्ट ऑफ ये भी फटाफट से हो जाएगा। एक और पॉइंट बचा हुआ वो मैं करवा रहा हूँ, बोल रहा है कैलकुलेट शेयर एक्सचेंज रेशियो। सुनना दे बेटे ध्यान से, ये मुझे करवाना पड़ेगा। क्या बोल रहा है सुनना, calculate share exchange ratio at which EPS of A limited remain constant. A limited का ईपीएस आप कितना था पहले, मेरे पास तो है नहीं यार, पांच रुपए सर, पांच रुपए था, पांच, तो बोले पांच ही रहना चाहिए। पोस्ट MERGER ईपीएस भी पांच ही, और पोस्ट MERGER ईपीएस का क्या हमको फॉर्मूला पता है? हाँ सर, क्या है पोस्ट MERGER ईपीएस का फॉर्मूला? एक सेकंड, हाँ जी सॉरी, थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया था। तो देखा जाए तो पोस्ट MERGER ईपीएस कितना आना चाहिए, पाँच। वो कैसे निकाला जाता है? कंबाइन अर्निंग, कंबाइन अर्निंग कितना था, कहाँ भाग गया भाई, कंबाइन अर्निंग कितना था सर, पाँच लाख अस्सी हज़ार। तो कंबाइन अर्निंग था हमारा रुपीस पाँच लाख अस्सी हज़ार डिवाइडेड बाय हमारे नंबर ऑफ शेयर्स पहले से कितने थे, एक लाख, प्लस सामने वाली कंपनी के चालीस हज़ार, और उसको मल्टीप्लाई करेंगे शेयर एक्सचेंज रेशो से। कितना होगा शेयर एक्सचेंज रेशो वो तो निकाल ही देंगे। तो इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा, X is equal to, solve करना आता है, करो ना यार, एक लाख इंटू पाँच, तो ये आ गया पाँच लाख, वो माइनस हो जाएगा, माइनस पाँच लाख अस्सी हज़ार, तो आ गया अस्सी हज़ार डिवाइडेड बाय चालीस हज़ार, तो अस्सी हज़ार डिवाइडेड बाय चालीस हज़ार है ना, हम्म, सही तो है। तो कितना आएगा सर? ये तो टू इज टू बना रहा है, नहीं टू पॉइंट फाइव, तो कहीं गड़बड़। बस रिवीजन में नहीं, कैलकुलेशन ही नहीं करना। ये एक लाख पाँच, यहीं से देख लो भाई। सुनो बेटे सुनो, यहीं समझा दे रहा हूँ, टाइम है नहीं मेरे पास एक्चुअली। ये देखो, ये है फॉर्म, फॉर्मूला दिख रहा है, आंसर कितना आना चाहिए पाँच। ये वाला फॉर्मूले देखो, इसी पर फोकस करो, आंसर कितना आना चाहिए पाँच। तो बस यहाँ मैं क्या रख लेता हूँ एक्स, और आंसर क्या आ जाना चाहिए मेरा पोस्ट मर्जर पाँच रुपए ही आना चाहिए बस। अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा तो एक लाख इंटू पाँच कितना आ जाएगा, पाँच लाख प्लस इधर कितना आ जाएगा पाँच लाख अस्सी हजार, या सीधा मल्टीप्लाई करते हैं चालीस हजार इंटू पाँच, तो यहाँ क्या जाएगा दो लाख, और क्या हो जाएगा एक्स इज इक्वल टू क्या जाएगा पाँच लाख अस्सी हज़ार। तो पाँच लाख अस्सी हज़ार माइनस क्या हो जाएगा पाँच लाख डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा पाँच लाख अस्सी हज़ार माइनस पाँच लाख डिवाइडेड बाय दो लाख, आंसर आ गया point four is to one. It means वो पूछ रहा है कि साहब ईपीएस जो मर्जर से पहले था पाँच रुपए, मर्जर के बाद भी आना चाहिए पाँच। तो सॉल्व कैसे करोगे भाई? ये this is combined post merger EPS कैसे निकालोगे? वो दिया है पाँच रुपए, तो यहाँ कर दिया, यहाँ एक लाख रहे, यहाँ चालीस, और यहाँ शेयर एक्सचेंज रेशियो क्या रखे कि यहाँ कितना जाए फाइव। सॉल्व करोगे तो आंसर ऑटोमेटिक आ जाएगा फोर इज टू वन। पर मैंने आपको एक अल्टरनेटिव दिखाया था, जब भी बोलेगा कि ईपीएस सेम रहना चाहिए तो आप शेयर एक्सचेंज रेशियो ईपीएस के बेसिस पे निकाल सकते हो। और ईपीएस मतलब EPS of vendor company divided by EPS of purchasing company. अगर टू बाई फाइव भी करोगे तो आंसर पॉइंट फोर ही आएगा। ठीक है, ये ऑलरेडी मैं आपको अच्छे से करवा चुका हूँ। तो साहब खत्म करें इस एग्जाम्पल को। यस, तो बात क्या समझ में आई? बात बस इतनी सी समझ में आई, या चार पांच चीजें ही पूछता है और वो हम इस एग्जाम्पल से कर लिए। बहुत सारे क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन उठाता हूं उससे रिलेटेड। अब थोड़े जल्दी से काम होगा, अब स्पीड से काम करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, जो मेरी मुझसे क्लास लिया उसको क्वेश्चन नंबर फाइव मिलेगा बुक में, वो सीधा बुक से देख सकता है। जिन्होंने क्लास नहीं लिया डिस्क्रिप्शन में मैं इसका जितना भी है मटेरियल सबके सब आपको डाल देता हूँ। ठीक है, the following information is provided related to acquiring firm Mark Limited and target firm. Target मतलब मैं समझ गया वेंडर, तो वेंडर कंपनी का नाम क्या है? Mask limited.
और एक कंपनी कौन सी है, मार्क लिमिटेड, ठीक है। दिस इज सर, ये हो गई परचेसिंग कंपनी, राइट, और ये कौन सी हो गई, वेंडर कंपनी। बाकी आप जो नाम बोलना है बोल सकते हैं। अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना दिया है साहब, यहाँ 2000 लाख है, यहाँ 400 लाख है। नंबर ऑफ शेयर्स दिया है 200 लाख और 100 लाख, और प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है 10 और 5। अब बात सुनो, अगर मैं 2000 लाख को 200 से तो ईपीएस आ जाएगा, सीधी सीधी बात है सर। ईपीएस कितना आ जाएगा, देखो 2000 डिवाइडेड बाय 200, तो यहाँ ईपीएस कितना आ गया 10, यहाँ भी ईपीएस आ जाएगा कितना, चार, चार रुपए, ठीक है। अगर ईपीएस को प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई करूं तो मार्केट प्राइस आ जाएगा, 10 इंटू दस कितना आ गया सर, 100, और यहाँ कितना आ गया 20। अब मांगेगा कि नहीं मांगेगा वो बाद में। अभी ये ना जब जब भी मैं क्वेश्चन बनाऊंगा, कोई भी क्वेश्चन बनाऊंगा, मैं इस तरह से कैलकुलेशन कर लिया करूंगा, ठीक है सर। आगे देखते क्या मांगा है। What is the swap ratio based on current market price? Current market price on the basis of market price, तो market price of vendor company divide 20 divided by 100, तो ये आ गया आपका स्वैप रेशियो, सिंपल। एक बार कैलकुलेटर जरूर चलाओगे, 20 डिवाइडेड बाय तो कितना आ जाएगा, point two, point two is to one, ठीक है। What is the EPS, post merger EPS, तो दोनों को जोड़ लो भाई। और शेयर कितने इश्यू हो रहा है सर, 100 लाख शेयर्स है तो दो पॉइंट टू शेयर इश्यू कर रहा है, तो कितने नए शेयर इश्यू हो गए, 20 लाख। और यहाँ ऑलरेडी कितने शेयर्स है हमारे, 200 लाख, तो total number of shares after merger कितना हो जाएगा, 220 लाख। और 2400 लाख डिवाइडेड बाय 220 लाख, तो आंसर आ जाएगा 10.91 के आसपास। ये स्पीड से कर सकते हो आप, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन चल रहा है। What is the expected market price per share of Mark Limited after acquisition, assuming price earning ratio of Mark Limited remain unchanged? मतलब प्राइस अर्निंग रेशियो यही रहेगा। तो बताइए पोस्ट है तो इनटू क्या कर देंगे, ईपीएस तो निकला था, मल्टीप्लाई किससे कर दोगे, प्राइस अर्निंग रेशियो इंटू 10 हो जाएगा, तो सर ये आ गया 109 पॉइंट कुछ, ठीक है। Determine the market value of merge firm, market value बोला है, वैल्यू फर्म का वैल्यू बोला है, तो फर्म का टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितना आ जाएगा, 200 ते ये प्लस 20 ये, तो 220 मर्जर के बाद इनटू मार्केट प्राइस से मल्टीप्लाई करना, 109.09 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये 2 3 जो जो आएगा देख लेंगे, अभी सॉल्यूशन है मेरे पास। और बताना है गेन या loss share holder of two independent company after acquisition.
क्या क्वेश्चन कैलकुलेटर वाला है? हाँ, कुछ है ही नहीं क्वेश्चन में। और क्या आसानी से बन सकता है? यस। देखते क्या है, सिंपल सी बात, वही इंफॉर्मेशन मैंने यहाँ लिख दिया। It means जब भी मैं क्वेश्चन करूँगा मर्जर का, भाई साहब जो चीज निकल सकती है उसको निकालने की कोशिश करूँगा, जो भी निकल जाएगा निकालने की कोशिश करूँगा। पहला शेयर एक्सचेंज रेशियो आराम से निकल गया था हमारा, यस सर। उसके बाद पोस्ट मर्जर ईपीएस बोला तो वो भी निकल गया था 10.91, यस। उसके बाद पोस्ट मर्जर एमपीएस बोला, अगर सुनो बेटे, अगर वो प्राइस अर्निंग रेशियो नहीं भी बताता तो फिर मैं मजबूरी में यही वाला प्राइस अर्निंग रेशियो लेता, तो एक सौ नौ रुपए दस पैसे। और फिर क्या बोला उसने, market value of merge firm बोला, तो साहब नंबर ऑफ शेयर्स पहले से 200 थे, नए शेयर 20 लाख और हो गए और मार्केट प्राइस पर शेयर ये है तो ये आ गए। और बोले कैलकुलेशन ऑफ गेन और लॉस, तो साहब अब ध्यान से समझना, पहले वैल्यू कितनी थी परचेसिंग कंपनी के, 200 शेयर्स थे और 100 रुपए का एक, तो सर 20,000 लाख थी। और इसकी वैल्यू कितनी थी सर, 100 शेयर्स थे और 20 का एक, तो 2000 वैल्यू थी पहले। और सर मर्जर के बाद क्या वैल्यू बची, सर मर्जर के बाद वैल्यू क्या बची फर्म की, देख लो 200 शेयर्स है, मार्केट प्राइस एक सौ नौ रुपए दस पैसे, तो ये आ गया। लेकिन यहाँ फोकस करना, मर्जर के बाद ध्यान से देखना बेटे, नंबर ऑफ शेयर्स कितने, 109.10, और नंबर ऑफ शेयर्स 100 के बदले में हो कितना गया, बीसी पॉइंट टू, तो यहाँ वैल्यू इतनी हो गई। तो देखा जाए तो यहाँ भी गेन हो रहा है, बोलो हाँ हाँ, और यहाँ भी गेन हो रहा है, क्यों हो रहा होगा, मेरी बात समझ, क्योंकि सुनो बेटे सुनो, क्या दोनों जगह गेन हो रहा है? यस। जबकि सब प्राइस अर्निंग रेशियो तो पुराना ही वाला यूज कर रहा है, फिर कैसे गेन? पिछले आप एग्जांपल में बोल रहे थे आपने प्राइस अर्निंग रेशियो बढ़ा दिया, लेकिन इस बार तो प्राइस अर्निंग रेशियो तो आपने सेम ही लिखा है, फिर दोनों पार्टी को कैसे गेन हो सकता है? बेकार की बात है, कैसे गेन हो सकता है उसका वजह सुनो। पहले जो प्राइस अर्निंग रेशियो का इफेक्ट था सिर्फ किस पे पड़ता था, 2000 लाख, और 400 लाख पे पहले प्राइस अर्निंग रेशियो 5 हुआ करता था, पर इस फर्म को हमने मर्ज कर लिया और इसकी जो अर्निंग है उसको जो मल्टीप्लाई कर रहा है वो तो इस 10 से कर रहा है, तो वैल्यू तो बढ़ना ही बढ़ना। सर रिसर्च नहीं करना हमें, ठीक है नहीं करते। क्या क्वेश्चन आसानी से सॉल्व किया जा सकता था? यस, सिंपल क्वेश्चन था सर। और करते एक आध अच्छा क्वेश्चन, सेलेक्टेड क्वेश्चन है इसमें, और ये रहा क्वेश्चन, मेरी बात समझना।
मैंने कुछ ही क्वेश्चंस निकाले, ऐसे क्वेश्चंस निकाले को बस उतना कर लो, ख़त्म कर। और आप ना क्लासेस देखने की अपेक्षा ना, वीडियो देख रहे हो आप, अच्छी बात है, पर एक बात बताऊं, डिस्क्रिप्शन में जाकर एक बार वो पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए और एक बार देख लीजिए। अगर आपसे बन रहा तो आपको ये जो टाइम है ना भी ख़राब करो तो भी चल जाएगा। ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15, और अच्छा क्वेश्चन है, मेरे सेलेक्ट क्वेश्चन में से एक। लिखा है the following information relating to the acquiring company Abhiman limited, अच्छा, and target company Abhishek limited. एक है अभिमान, this is purchasing और this is VAT, Abhiman Abhishek. Both the companies are promoted by multinational company, ठीक है, और उसका नाम क्या है, Trident limited. The promoters holding 50% और इसका 60%, मतलब 50% यहाँ प्रमोटर होल्डिंग है और 60% यहाँ प्रमोटर्स होल्डिंग है। मैंने आपसे ये बताया था कि साहब जो शेयर मार्केट में देखा जाता है वो देखा जाता है, जैसे सेंसेक्स या निफ्टी जो है वो डिसाइड किया जाता है कंपनी का जो है वो मार्केट कैप देखकर, हाँ सर, और वो मार्केट कैप फ्री फ्लोट होना चाहिए, मतलब यार प्रमोटर का होल्डिंग हटाओ, वो तो फ्रीली ट्रेड नहीं होते ना सर। छोड़ो ना, यहाँ बोलो क्या बोल रहा, बस मैं इतना बोल रहा हूँ साहब, प्रमोटर ने इसमें कितने परसेंट होल्ड करके रखा, 50। तो जो 50% है क्या वो बाकी पब्लिक ने होल्ड करके रखा? हाँ, वो जो बाकी पब्लिक ने होल्ड करके रखा उसे बोलता है free float market cap. Free float इसका मतलब वो आसानी से खरीदा जाता है, बेचा जाता है, मार्केट में फ्लो हो रहा है। लेकिन ये जो है, ये जो 50% इन्होंने तो यार घर में रखा है, अपने जेब में डाल के रख लिया, इसको तो कोई छुएगा नहीं। अच्छा, तो ये क्या है, प्रमोटर्स होल्डिंग। तो बताओ फ्री फ्लोट कितना है, 50%। यहां प्रमोटर्स होल्डिंग कितना है सर, 40%। तो फ्री फ्लोट मार्केट कैप बोलो 40%। जो प्रमोटर के अलावा बाकी लोगों के पास है वो कहलाएगा फ्री फ्लोट। ठीक है सर, यहां तक बात समझ में। करना क्या है, करना क्या है वो यहां देखेंगे साहब जी। शेयर कैपिटल है 200 लाख 100 lakh, free reserve and surplus है 800 लाख और 500 लाख, पेड अप वैल्यू पर शेयर है 100 और 10, paid up value per share, free float market cap है 500 लाख और 156 लाख, और प्राइस अर्निंग रेशियो है 10 एंड 4। ठीक है, Trident Limited is interested to do justice to shareholder of both company for swap ratio weight are assigned to different parameter by board of directors. बोले स्वैप रेशियो कैसे डिसाइड होगा, तो बोले स्वैप रेशियो इस तरह से डिसाइड होगा।
बुक वैल्यू पर शेयर के हिसाब से स्वैप रेशियो निकाला जाएगा, जिसको वेट दिया जाएगा 25 परसेंट, ईपीएस के बेसिस पे कितना 50 परसेंट और मार्केट प्राइस एमपीएस के बेसिस पे कितना 25 परसेंट, इस तरह से वेट दिया जाएगा। What is the swap ratio based on the above weights? पहली बात कसम खाइए, और कसम ये खाइए चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, चाहे कुछ भी क्यों ना मांगे, हमें नहीं पढ़ना कि रिक्वायरमेंट क्या है, क्योंकि यार इतनी प्रैक्टिस है इन क्वेश्चन पे, कभी रिक्वायरमेंट क्या होगा वो बाद में देखेंगे। जैसे क्वेश्चन में आप ये पढ़ना स्टार्ट करोगे, नीचे का नहीं पढ़ना, ये पढ़ना स्टार्ट करोगे तो कुछ लिखना भी स्टार्ट कर देना, क्या यही चीज धीरे धीरे, क्योंकि इसकी पक्का जरूरत पड़नी है हंड्रेड परसेंट। और क्या स्टार्ट करना इस तरह से, अभिमान अभिषेक, प्रमोटर्स होल्डिंग लिखोगे fifty percent, sixty percent, equity share capital question देख के लिखोगे 200 लाख, 100 लाख क्वेश्चन में लिखा है, रिजर्व एंड सरप्लस 800 लाख, 500 लाख, ये तो लिखा हुआ, लेकिन आपका दिमाग वहां तो तुरंत चलना चाहिए यार, दोनों को जोड़ दे तो नेटवर्थ आता है। हाँ सर, तो अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो नेटवर्थ आ जाएगा, तो हाँ दोनों को मिलाकर 1000 लाख और इन दोनों को मिलाकर 600 लाख। इसके अलावा फिर देखो और क्वेश्चन में कुछ चीज दी गई है क्या sir, paid up value per share दिया तो कोई बात नहीं, वो भी लिख लीजिए, paid up value per share लिख लिया 100 और 10। क्या नंबर ऑफ शेयर्स निकाले जा सकते? तो सुनना ध्यान से, टोटल शेयर कैपिटल है 200 लाख, हाँ सर, और पेड अप वैल्यू एक शेयर का है 100, तो क्या नंबर ऑफ शेयर्स निकल जाएंगे 2 लाख, इसी तरह इसका 10 लाख नंबर ऑफ शेयर्स भी निकल गया। अगर नंबर ऑफ शेयर्स निकल गया है और ये क्या है, ये है नेटवर्थ, तो क्या बुक वैल्यू पर शेयर निकल सकता है? हाँ, 1000 डिवाइडेड बाय 2 और यह 600 डिवाइडेड, ठीक, यहां तक बात समझ। It means इसको लिखने से आपको फायदा होगा 100%। फिर चेक करो इसके अलावा और क्या दिया sir, free, free float market cap दिया 500 लाख, एक सौ काम आएगा, ये कैसे काम आएगा? तो देखो अगर यह है 400 और 128, प्रमोटर्स होल्डिंग हमको मालूम है कितना है 50, तो फ्री फ्लोट इन परसेंटेज है 50%, यहां कितना है 60, तो यहां कितना है 40%। तो it means अगर फ्री फ्लोट मार्केट कैप है 400 लाख जो कि है 50%, तो टोटल मार्केट कैप निकल सकता है कि हाँ जी सर आराम से निकल सकता है। और निकाल लिया यहाँ 800 लाख और यहाँ भी कितना निकाला 320 लाख। कैसे निकल रहा है वो आपको पता है, ठीक है सर। मार्केट कैप वैसे मालूम है कैसे निकाला जाता है, नंबर ऑफ शेयर्स जो होता है उसको मल्टीप्लाई कर दिया जाता है मार्केट प्राइस पर शेयर से। तो अब यहां और दिमाग चलाऊं, अगर मार्केट कैप हमको मालूम है टोटल और नंबर ऑफ शेयर्स मालूम है, तो क्या एक शेयर का मार्केट प्राइस निकल सकता है? यस, 800 हाँ, डिवाइडेड बाय क्या करेंगे दो, तो मार्केट प्राइस पर शेयर निकल जाएगा। प्राइस अर्निंग रेशियो दिया हुआ है तो क्या अर्निंग पर शेयर निकल सकता है? यस। और अगर अर्निंग पर शेयर दिया हुआ है और नंबर ऑफ शेयर्स है तो नंबर ऑफ शेयर से अर्निंग पर शेयर मल्टीप्लाई करोगे तो टोटल अर्निंग्स निकल जाएगा। This is most important table. अगर ये टेबल आपसे बन गई मतलब क्वेश्चन बन गया सर, क्वेश्चन बन गया, आसानी से बन जाएगा। पर ये टेबल जब बनाती, इस पर प्रैक्टिस चाहिए। जब ये टेबल बनाते जाओगे ना आपको, आपको तुरंत दिमाग चलना चाहिए, अच्छा यार ये तो इसके बाद ये भी तो निकल सकता है, इसके बाद ये भी तो, तो ये सब टेबल में ही हो जाएगा सबके सब। अब उसके बाद पढ़ेंगे रिक्वायरमेंट्स। अब बोल भाई कितना क्या मांग रहा, हम तैयार हैं। बोले आप शेयर एक्सचेंज रेशियो निकालिए, किसके हिसाब से, book value, EPS, market price, वो सब के सब हमारा निकला। शेयर एक्सचेंज रेशियो का फॉर्मूला हमको, ऊपर हमेशा कौन सा कंपनी वेंडर, और नीचे कौन सा परचेसिंग। सबसे पहले बुक वैल्यू, बुक वैल्यू हमने निकाला तो 60 डिवाइडेड बाय 500 ये आ गया। फिर ईपीएस बेसिस पे ईपीएस कहाँ गया, ये है 8 डिवाइडेड बाय 40, ये आ गया। एमपीएस बेसिस पे चेक कीजिए 32 डिवाइडेड बाय 400, ये आ गया। क्या कोई दिक्कत? और वेटेड एवरेज करना, तो ये वेटेड एवरेज कर दिया तो ये आ गया point one five to one, ठीक है, ओके सर। उसके बाद क्या मांग रहा है, post merger book value per share, EPS and MPS. तो सबसे पहले post merger book value per share, अब यहां ध्यान से समझना, नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो जाएंगे सर, पहले से 2 लाख है और ये है 10 लाख, और 10 लाख के बदले में हम point one five share issue कर रहे हैं, it means 2 और 1.5, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हो गए 3.5 लैक्स। अब हमें निकालना post merger book value per share, book value per share. तो बुक वैल्यू पर शेयर कैसे निकालते हैं, बुक वैल्यू कैसे क्या होता है सर, ये होता बुक वैल्यू, ये दोनों मिलाकर, सुनना बेटे सर, ये दोनों मिलाकर होता है बुक वैल्यू, ठीक है। क्या सामने वाली कंपनी के रिजर्व को भी टेकन ओवर किया जाएगा? क्या सर इन दोनों को जोड़ दे, देखा जाए तो इन दोनों को जोड़ दो, पर मैं समझा रहा हूं, मेरी बात समझने की कोशिश करना अच्छे से। हाँ, ये जो लिखा रहता है ना, what is the book value EPS and expected market price of Abhiman Limited after acquisition of Abhishek Limited, assuming price earning ratio of Abhiman Limited remain unchanged, and ये लाइन इंपॉर्टेंट है, all assets and liabilities of Abhishek Limited are taken over at book value. आखिर क्या कहना चाहता है ये sentence? All assets and liabilities of Abhishek Limited are taken over at book value. क्या अमलगमेशन याद है सर? हाँ, एक होता था amalgamation in the nature of purchase, एक होता था amalgamation in the nature of merger, बिल्कुल। और उसमें कुछ एंट्रीज पास करते थे। अगर सारी एसेट्स और लायबिलिटीज को बुक वैल्यू पर टेकन ओवर किया जाता और भी बहुत सारी, तो उसको बोलते थे amalgamation in the nature of, बोलो, मर्जर, और उसकी एंट्री पास करते थे।
एसेट्स टू लायबिलिटी टू क्या रिजर्व एंड सरप्लस भी ठीक टू टू क्या करते थे, शेयर होल्डर ऑफ, इस तरह से करते थे, लिक्विडेटर ऑफ आइंडर कंपनी, ठीक है, लिक्विडेटर ऑफ आइंडर कंपनी इस तरह से, ठीक है। अब एसेट्स माइनस लायबिलिटी करोगे तो क्या आ जाएगा, नेट एसेट्स। तो नेट एसेट्स दिया है सामने वाली कंपनी का, नेट एसेट्स कितना है सर, 600 लाख है, 600। नेट एसेट्स ऐसे निकालोगे ना, 100 प्लस 500, अल्टरनेटिव भी तरीके हैं, 100 प्लस 500। तो मैं कहता हूं सामने वाली कंपनी का कितना है net asset, 600 lakh, this is net asset debit to liability तो है ही नहीं है। क्या सामने वाली कंपनी का रिजर्व एंड सरप्लस भी है? यस, कितना है, 500 लाख, तो 500 लाख भी लिखेंगे टू। और हम क्या दे रहे हैं, हम पैसे दे रहे हैं, हम क्या दे रहे हैं, इक्विटी शेयर्स। अब सुनना ध्यान से, हम कितने शेयर्स दे रहे हैं सर, 10 इंटू पॉइंट, सर हम 1.5 शेयर दे रहे हैं, 1.5 लैक्स, और एक शेयर की कीमत कितनी है सर, 100 रुपए है। तो बोलो टोटल कितना आ गया सर, हम 150 दे रहे हैं। क्या डिफरेंस आएगा? फिर से बोल रहा हूं, फिर से बोल रहा हूं, आखिरी बात सुन लो। सामने वाली कंपनी का एसेट्स बुक वैल्यू पर ही टेकन ओवर हो रहा है, ठीक है। तो नेट एसेट कितने का टेकन ओवर कर रहा है, 600 लाख। और amalgamation in the nature of merger में रिजर्व भी टेकन ओवर हो जाता तो कितना आ गया, 500 लाख। साथ में हम जो दे रहे हैं, हम सामने वाली कंपनी को कितना शेयर्स दे रहे हैं, 1.5, और एक शेयर की कीमत कितनी है हमारी, 100, तो 100 इंटू 1.5 कितना होता है, 150 लाख। क्या डिफरेंस आएगा? हाँ। और amalgamation in the nature of merger में आपने पढ़ा है, चाहे डिफरेंस यहाँ आए, परचेस में क्या पढ़ा था, इधर डिफरेंस आता तो गुडविल, इधर आता तो कैपिटल रिजर्व, लेकिन in the nature of merger में इधर आया तो भी जनरल रिजर्व, इधर आया तो भी जनरल रिजर्व। तो क्या डिफरेंस आएगा? यस, किस तरफ आएगा, इस तरह जनरल रिजर्व डेबिट हो जाएगा कितने से, 50 से। सिंपल सी बात। तो अब देखो क्या 800 हमारा पहले से रिजर्व है, बोलो हाँ। बोल देखो मेरी बात समझनी, क्या हमारे 3.5 शेयर्स है, 3.5 लैक्स, हाँ सर। और एक शेयर का पेड अप वैल्यू कितना है, 100, तो 350 लाख तो ये हो गया। 800 लाख का रिजर्व हमारे पास पहले से है, 500 लाख का रिजर्व सामने वाली कंपनी का हमने टेकन ओवर किया, और 50 लाख ये वाला है बेटे जो डेबिट मारा था, 50 लाख का रिजर्व। इस तरह से आपके पास 1250 लाख का रिजर्व बचा। हमारा रिजर्व सामने वाली कंपनी का रिजर्व, पर amalgamation in the nature of merger है तो हमने रिजर्व डेबिट मारा है, वो हमको माइनस करना पड़ेगा। तो इस तरह से टोटल नेटवर्थ हो गया कितना, 1600 लाख। डिवाइड किया नंबर ऑफ शेयर्स तो this is book value per share. ठीक है, बोलो हाँ हाँ। अब मैं आपको कुछ बताने की कोशिश करूं।
Sir book value per share after merger निकालने का कोई और तरीका बोलो सर, ये तो हमारा दिमाग घूम गया। अगर दिमाग घूम गया तो फिर बाकी सारी दुनिया कर रही वैसे कर लो। क्या किया है, बोले ये हमारे कंपनी का हो गया और ये सामने, इन दोनों को जोड़ दो, आफ्टर मर्ज दोनों को जोड़ दो। अगर दोनों को जोड़ोगे ना मालूम है तो 1600 ही आएगा सर। कुछ लोगों का ऐसा चल रहा होगा ना दिमाग, हाँ जोड़ के देखिए कि सर 200 प्लस 800 प्लस 100 प्लस 500 तो कितना आ गया 1600, लॉटरी लग गई। तो सर ये जमाने भर की आप एंट्री क्यों समझा रहे हो, सीधा लिखो 1600 डिवाइडेड तो आंसर आ गया ना। आप क्यों इतना बिकर, मैं इसलिए बड़ा है पढ़ा हूं आपके पीछे क्योंकि आपके आईसीएआई के मटेरियल में इस तरह से प्रेजेंटेशन है जैसे मैंने करवाया। अल्टरनेटिव आप इन सबको जोड़ दीजिए, divided by number of shares कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। ठीक है, खैर इसमें मैंने ज़्यादा टाइम लगा दिया। This book value per share. ठीक जी सर, आगे चल रहा है। अब बात किसकी करते, पोस्ट MERGER ईपीएस। तो ईपीएस तो ठीक है, देखो अर्निंग ये हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं, 80 लाख 80 लाख तो टोटल कितना हो गया 160 लाख डिवाइडेड बाई, तो ये आ गया पोस्ट MERGER ईपीएस। इसमें ज़्यादा समझाने वाली बात है नहीं। पोस्ट MERGER एमपीएस कैसे निकला, तो ये जो है इनटू, अगर कुछ नहीं बोला तो ये 10 टाइम से इसी को मल्टीप्लाई करेंगे, ये तो हमने पहले ही समझ लिया था, ये हो गया। अब पॉइंट नंबर थ्री ए मांग क्या रहा है, three promoters revised holding in the Abhiman limited. ये भाई साहब अभिषेक लिमिटेड है ना, उस समय प्रमोटर्स की जो होल्डिंग थी, बोले अगर अभिमान लिमिटेड में हम मर्ज हो जाते तो भाई हमारा होल्डिंग कितना रहेगा। तो बोले चिंता मत करो अभी बता दे रहे हैं और ये बता रहे हैं। हमने कहा साहब प्रमोटर साहब आपके पास पहले से number of total number of share कितने थे उस कंपनी में, 3.5 लैक्स, और प्रमोटर्स होल्डिंग पहले से जो परचेसिंग कंपनी है टोटल नंबर ऑफ शेयर्स मिलाकर साढ़े तीन लाख, साढ़े तीन लाख, हमारे 2 लाख और हमने 1.5 लाख इश्यू किया। और प्रमोटर का होल्डिंग कितना, 1 लाख तो हमारी कंपनी में है ही, प्रमोटर ने होल्ड कर रखा है 1 लाख शेयर्स, और सामने सर 1 लाख कहाँ से आया भाई भाई भाई, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने, 2 लाख, 2 लाख का 50% प्रमोटर ने, तो हमारी कंपनी के प्रमोटर भाई साहब लोगों ने तो 1 लाख शेयर होल्ड करके रखे हैं, और सामने वाली कंपनी में कितने नंबर ऑफ शेयर्स थे, कहाँ गया सर, 6 लाख थे शेयर्स, किधर है यार, 10 लाख का 60%, तो उनके पास 6 लाख शेयर्स थे और एक के बदले में 0.15 शेयर इश्यू हो रहा तो 6 लाख के बदले में, तो ये आ गया टोटल प्रमोटर का होल्डिंग आफ्टर AQUISITION. तो साहब 3.5 लाख शेयर में 1 पॉइंट लाख शेयर्स तो ऑलरेडी प्रमोटर ने होल्ड कर रखा है, तो परसेंटेज ऑफ होल्डिंग कितना आ गया 54.286 परसेंटेज। ठीक, आगे क्या मांगा है, फ्री फ्लोट मार्केट कैप निकाल सकते हैं, ऐसे निकालो, परसेंटेज में निकाल लो ना भाई, इतना सब कहानी की जरूरत ही नहीं है, ऐसा कर लो, बाकी तो सॉल्यूशन आपके सामने। कितने प्रमोटर ने होल्ड कर रखा है, तो 100 minus fifty four point two eight six, तो फिर forty five point seven one four, ये तो किया है। टोटल मार्केट कैप कितना है, ये निकला था, किधर निकला है, इधर कहीं निकाला था, तो टोटल मार्केट कैप नहीं निकाला है क्या, ये निकला, ये निकला साढ़े तीन लाख शेयर है, और एक शेयर का पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस है चार सौ सत्तावन रुपया, फोर फिफ्टी सेवन, तो टोटल मार्केट कैप है इतना सर जी, और फ्री फ्लोट इतना तो प्रमोटर ने होल्ड किया, तो फ्री फ्लोट इतना है परसेंटेज में, तो फ्री फ्लोट मार्केट कैप वैसे निकल गया seven thirty one point four two, simple चीज। आगे चले, उसके बाद क्या मांगा भाई, ये क्या चीज है, देखना पड़ेगा क्वेश्चन में। हाँ जी सुनो, बोल रहा है also calculate the number of shares, earning per share and book value per share if after acquisition Abhishek and Abhiman limited decided to, बोले बोनस शेयर इश्यू करेंगे एक के बदले में दो, नहीं दो के बदले में एक, दो के बदले में एक बोनस शेयर इश्यू करेंगे, ठीक है। मतलब साढ़े तीन लाख शेयर के बदले में, आ, देख रहे three point five divided by two, one point seven five lakhs bonus share issue करोगे। इसके अलावा स्प्लिट कर दोगे स्टॉक को, पांच रुपए का एक बना देंगे। पहले कितने का था, सौ रुपए का एक था साहब, अब पांच पांच रुपए, मतलब एक शेयर होल्डर जिसके पास एक शेयर रखा हुआ है, सौ डिवाइडेड बाय पांच, उसको हम बीस शेयर इश्यू कर देंगे। हद हो गया, चलो देखते हैं। तो इसके बाद क्या होगा वो पूछा है, तो चलो जल्दी जल्दी समझते हैं। Number of share before bonus कितने थे सर, साढ़े तीन लाख शेयर, तो बोनस शेयर इश्यू की एक सौ, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर कितना हो गया फाइव पॉइंट टू फाइव। पर पांच पांच रुपए का मतलब एक एक को बीस बीस शेयर्स दिया होगा, मल्टीप्लाई कर दिया तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हो गए एक सौ पांच लाख शेयर्स। तो अब निकालते ईपीएस, ये पूछा था तो ईपीएस कितना हो गया, तो बोले टोटल कितना था 160, तो ये आ गया ईपीएस। टोटल अर्निंग था 160 divided by number of shares 105, तो ईपीएस आ गया। बुक वैल्यू पर शेयर, तो बुक वैल्यू पर शेयर जब भी बोलेगा आपको दो चीजें जोड़ना पड़ेगा, एक शेयर कैपिटल एक रिजर्व। तो शेयर कैपिटल 105 इंटू पाँच, पाँच सौ पच्चीस, मतलब यहाँ नंबर ऑफ शेयर्स और ईपी यहाँ क्या आ गया, पांच रुपए का पर शेयर आपका फेस वैल्यू हो गया, तो 525 हो गया। रिजर्व ध्यान देना, क्या 800 पहले से था? यस। कौन सी कंपनी परचेसिंग का? वेंडर कंपनी का क्या साढ़े चार सौ है? पाँच सौ था, पचास जो डेबिट मारा था उसको हटा दिया। पचास डेबिट कौन सा मारा था इतना तो याद होगा। हाँ तो साढ़े चार सौ, तो टोटल कितना था? बारह पचास। और जब जब भी बोनस शेयर इश्यू करते तो कहाँ से करते? क्या पैसा आता है? नहीं, रिजर्व को कैपिटलाइज करते, प्रॉफिट को कैपिटलाइज करते हो, तो माइनस एक सौ पचहत्तर, इतना तो सी ए फाइनल में इतना नॉलेज होना चाहिए। यस, तो एक हज़ार पचहत्तर लाख का रिजर्व बचा, टोटल मारोगे तो बुक वैल्यू आ गया सोलह सौ लाख। एक सौ पाँच रुपए, एक सौ पाँच शेयर्स है, तो यहाँ गया fifteen point two four, this is book value per share. तो एक तो आ गया ईपीएस और एक क्या आ गया बुक वैल्यू पर शेयर, और मार्केट प्राइस पर शेयर भी मांगा है क्या? नहीं, बस इतना ही है क्या? वाह, खत्म क्वेश्चन। अच्छा देख लूँ कि नंबर ऑफ शेयर्स हो गए, अर्निंग पर शेयर हो, बुक वैल्यू, हाँ बस खत्म। तो साहब ये क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आगे चले क्या? चलो ये वाला भी क्वेश्चन करते हैं, पढ़ते हैं कि क्वेश्चन में क्या है। अच्छा क्वेश्चन है, लिखा है, तैयार हो? बोले Tripti limited promoted by multinational group international incorporation is listed on stock exchange holding 80%, 63 lakh shares. ठीक है भाई, मतलब किसी इनकॉर्पोरेशन ने ऑलरेडी तृप्ति लिमिटेड का 84% शेयर होल्ड करके रखा है, जिसमें 63 लाख शेयर्स परचेस करके ऑलरेडी रखा हुआ है। मतलब टोटल नंबर ऑफ शेयर्स उस कंपनी में 63 डिवाइडेड बाय 84, 63 डिवाइडेड बाय 84 मतलब 75 लाख शेयर्स है सामने वाली कंपनी में, 75 लाख। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है 4.8 करोड़, 4.8, 4.8 इंटू 100, तो 480 लाख का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स और 75 लाख नंबर ऑफ शेयर्स है, डिवाइडेड बाय 75, तो इस कंपनी में ईपीएस कितना है? 6.40। ऐसे निकाल लिया, पढ़ रहा हूँ क्वेश्चन तो निकालने में क्या है। फ्री फ्लोट मार्केट कैप है 19.2, तो total market cap 19.2 divided by 84, promoter ने होल्ड करके रखा, तो 100 माइनस 84 तो कितना आ गया? 16%। तो total free float market cap, ठीक है, तो 19.2 डिवाइडेड बाय 16%, तो ये कितना आ गया? 120 करोड़ से यार।
नाइनटीन पॉइंट टू, ये करोड़ लैक्स में परेशान, इंटू हंड्रेड, उन्नीस सौ बीस पॉइंट हटा दो, डिवाइडेड बाय सोलह पर बारह हज़ार लाख, ठीक। जैसे वो total market cap. As per SEBI guideline promoter have to restrict their holding 75%। भाई सेबी ये बोलता है कि सेबी बोलता है साहब क्या नाम है आपका इंटरनेशनल इनकॉर्पोरेशन, आप कैसे 84% होल्ड कर सकते हैं, आपको 75% ही होल्ड करना चाहिए, नहीं तो हम आपको डीलिस्ट कर देंगे स्टॉक एक्सचेंज से। तो सर तो करे तो क्या करे ये सब प्रमोटर लोग, 84% क्या अपने शेयर बेच दे या फिर टोटल नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ा दे, और इतना बढ़ा दे कि इनका जो प्रमोटर का होल्डिंग है वो घट के कितना हो जाए, 75% हो जाए, नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ा दे, मार्केट में और शेयर्स फैला दो। कैसे? बोनस शेयर इश्यू कर, और तो कोई तरीका ही नहीं। अच्छा ये बात है। Yes, board of director has decided to delist the share, not to delist the share but to comply with the SEBI guideline by issuing. बताओ कितने समझदार बच्चे, बोले बोनस शेयर इश्यू करेंगे टू किसको, minority share holders while maintaining the same price earning, price earning ratio same रहेगा। पहला निकालना प्राइस अर्निंग रेशियो निकल जाएगा, दूसरा निकालना बोनस का रेशियो, ठीक है निकल जाएगा, तीसरा निकालना market price of share before and after issue of bonus share, market price of share MPS before bonus and after bonus, ठीक है, free float market cap of the company after the bonus shares, ठीक है। पहले प्राइस अर्निंग रेशियो की बात करो, प्रमोटर का कितने शेयर्स है 63, ये 75 लाख शेयर्स तो वैसे, वैसे निकाल लिया था। It means हमारा कितना शेयर्स है प्रमोटर का 63 लाख और माइनॉरिटी शेयर होल्डर का कितना फ्री फ्लोट वाला 12 लाख, कोई दिक्कत नहीं। क्या मांगा है price earning ratio. Price earning ratio के लिए सबसे पहले earning after tax divided by number of shares करोगे तो आएगा ईपीएस, अर्निंग पर शेयर निकालना पड़ेगा। फिर free float market cap divided by minority share holders, ये कहां से आया 1920 निकाला था 1920, ठीक है, 1920 डिवाइडेड बाय 12, ठीक है। तो मार्केट प्राइस पर शेयर, बात, बात समझने की कोशिश करना आराम से, अच्छा है भाई साहब कि मार्केट कैप कितना है, तो मार्केट कैप तो हमको मालूम है 1920 लाख, बिल्कुल। कितने शेयर्स पे, तो यह है 12 लाख शेयर पे, तो मार्केट प्राइस यार तुम 10 का निकालो आप, या फिर सबका निकालो, चाहे आप, अ, 24% का निकालो, चाहे 100% मार्केट प्राइस पर शेयर तो एक जैसा निकलेगा ना। तो इन्होंने क्या किया, बोले ईपीएस में तो कोई दिक्कत नहीं है। बोले मार्केट प्राइस कैसे निकलेगा? बोले फ्री फ्लोट मार्केट कैप हमको मालूम है, किसका मालूम है? माइनॉरिटी वाले का मालूम है। तो बोले ठीक है, कितना है? बोले 1920 लाख है। ठीक है, और वो शेयर्स कितने हैं फ्री फ्लोट वाले? बोले 12 लाख शेयर्स है। तो ठीक है, मार्केट प्राइस पर शेयर कितना है? 160। और 160 मार्केट प्राइस है, छह रुपया चालीस पैसा ईपीएस है, तो क्या प्राइस अर्निंग रेशियो निकल जाएगा? यस, 25 टाइम्स, सिंपल। अब साहब बोनस रेशियो, अच्छा अच्छा क्वेश्चन है अगर ये देखा जाए तो बोनस रेशियो निकालना है। अब बोनस रेशियो कैसे निकलेगा ये बात है। अभी टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? 63 लैक्स हैं, पर ये 84% नहीं होना चाहिए, ये कितने होना चाहिए? 75%। तो टोटल इस कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स कितने होना चाहिए कि अगर ये 63 लैक्स रखते हैं अपने पास तो 75% ही होना चाहिए। तो सिंपल सी बात है भाई, 63 लैक्स जो कि होना चाहिए, मतलब इस कंपनी में टोटल नंबर ऑफ शेयर्स होना चाहिए 84 लैक्स, जबकि टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? 75 लैक्स। तो साहब और नए शेयर इश्यू करना पड़ेगा, दिस इज बोनस। और कितने शेयर इश्यू करना पड़ेगा? 9 लाख शेयर्स। किसको इश्यू करना पड़ेगा? क्या सभी को इश्यू करना पड़ेगा? नहीं, प्रमोटर को नहीं हो सकते, नहीं तो फिर इनका परसेंटेज ऑफ होल्डिंग बढ़ जाएगा। सिर्फ किसे इश्यू करना पड़ेगा सर जी? सिर्फ और सिर्फ माइनॉरिटी, मतलब जिनके पास 12 लाख शेयर्स है। तो रेशियो 12 लाख के बदले में हमें कितने शेयर इश्यू करना पड़ेगा? 9 लाख। तो रेशियो कितना आ गया? थ्री बाय फोर। दिस तो issue 3 bonus share for every 4 share hold of minority share holder. ठीक है, उसके बाद क्या मांगा था? बोल रहा था एमपीएस बताइए before bonus and after bonus. Before bonus MPS तो दिख रहा है 160 रुपए, आफ्टर बोनस कितना? तो 480। ये क्या चीज है? अर्निंग्स होगा, चेक कर लो यार, 480। पर अब नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो गए सर? अब नंबर ऑफ शेयर हो 84, तो ये हो गया ईपीएस। और ईपीएस को मल्टीप्लाई किससे करेंगे? प्राइस अर्निंग रेशियो, ये दिया और यही मेंटेन होगा, तो ये आ गया एमपीएस आफ्टर बोनस। और क्या मांगा है? Free float market cap after bonus. Free float, free float 12 तो पहले से थे, 9 और, और मल्टी मार्केट प्राइस पर शेयर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो this is free float market cap after bonus. ठीक है, इसके बाद और एक बड़ा क्वेश्चन है, तो स्टार्ट करते हैं 2 मिनट में, रेगुलर बोलना पड़ता ना यार। चलो जी अगले क्वेश्चन पे, और ये रहा क्वेश्चन, और बेहतरीन क्वेश्चन में से एक है क्वेश्चन नंबर 20। और क्या है क्वेश्चन देखना, ये क्वेश्चन भी अच्छा है, बहुत कुछ है इसमें। देखा BA limited and DA limited, दो कंपनी, एक का नाम है बी ए लिमिटेड, एक का नाम D A limited. Both are company operate in the same industry and financial statement of both the companies for current financial year are as follows. तो साहब बी ए लिमिटेड और डी ए लिमिटेड की इंफॉर्मेशन देखिए, देखो क्वेश्चन दिखने में बहुत बड़ा है, उतना है नहीं है, ठीक है। करंट एसेट्स, फिक्स एसेट, तो टोटल एसेट्स है चौबीस लाख पंद्रह लाख। शेयर कैपिटल है, रिटर्न अर्निंग इसमें नहीं है, 14% लॉन्ग टर्म डेट्स है और करंट लायबिलिटी है टोटल है, ठीक है। इसके अलावा क्या दिया है, नेट सेल्स है, सीओजीएस है, gross profit, operating expenses, interest, earning before tax, tax, earning after tax. Wow, पूरा स्टेटमेंट दे दिया भाई। अर्निंग आफ्टर टैक्स है, ठीक है, दो लाख दस हजार और नाइन्टी नाइन थाउजेंड, ये हमारे काम की चीज है, दो लाख दस हजार नाइन्टी नाइन थाउजेंड। एडिशनल इंफॉर्मेशन में नंबर ऑफ शेयर्स दिया है, डिविडेंड पे आउट रेशियो दिया है और मार्केट प्राइस पर शेयर दिया है, ठीक है। मांग क्या रहा है sir? Assume both company are in the process of negotiating a merger through an exchange of equity shares. You have been asked to assist in establish the equitable exchange term and are required. सीधी सी बात बोल रहा है कि वो साहब आप हमें शेयर एक्सचेंज रेशियो बता दीजिए कितना आएगा। कुछ चीजें बोल रहा है। पहले क्या बोला, पॉइंट नंबर वन सुनना ध्यान से, पॉइंट नंबर वन इंपॉर्टेंट है। लिखा decompose the share price of both the company. Decompose का मतलब क्या होता है, अलग अलग करो। किसको बोले, जो शेयर प्राइस है ना उसको डीकम्पोज करो। और शेयर प्राइस किस किस से मल्टीप्लाई होके बनता है, बोले ईपीएस और price earning ratio. It means ये जो शेयर प्राइस है 40 और 25, इसको डीकम्पोज करो। इन दोनों को, ये जो 40 आया है, इन दो फैक्टर बताइए, एक फैक्टर ईपीएस बताइए तो ईपीएस तो हम निकाल ही लेंगे, और एक बताइए price earning ratio. Price earning ratio के निकालने के भी बहुत सारे तरीके हैं। एक सिंपल सा बात है, एमपीएस मालूम है, ईपीएस मालूम है, तो प्राइस अर्निंग रेशियो बस ये जाएगा। It mean सीधी सी बात है, दो चीजें पूछ रहा है, एक पूछ रहा है ईपीएस और एक पूछ रहा है price earning ratio. Also segregate, इसके अलावा और सेग्रीगेट करना ईपीएस किस किस में, बोले रिटर्न ऑन इक्विटी और बुक वैल्यू। भाई बुक वैल्यू या इंट्रिंसिक वैल्यू, बुक वैल्यू से मल्टीप्लाई करोगे रिटर्न ऑन इक्विटी को तो क्या आ जाएगा, ईपीएस। सर ऐसा कर क्यों रहा है, मांग क्यों रहा है, वो मैं बाद में समझा दूँगा, ठीक है। तो पहले वही काम करें क्या, तो साहब पहले शेयर प्राइस, शेयर प्राइस कितना है? चालीस और पंद्रह, हाँ बोलो, हाँ। ईपीएस निकाल सकते, अर्निंग्स दे रखा है दो लाख दस हजार और नाइन्टी नाइन थाउजेंड। सर कहाँ से मिलेगी? ये है बेटे दो लाख दस हजार और ये कितना है ninety nine thousand earning after tax divided by क्या करोगे बेटे? नंबर ऑफ शेयर्स। तो यहाँ क्या आ जाएगा? यहाँ आ जाएगा हमारा ईपीएस। और क्या मार्केट प्राइस पता है तो मार्केट प्राइस डिवाइडेड बाय, तो यहाँ क्या जाएगा? प्राइस अर्निंग रेशियो। तो एक तो उसने हमसे मांगा था ईपीएस और एक तो मांगा था प्राइस अर्निंग रेशियो, दोनों की दोनों हमने निकाल लिया। इसके अलावा ईपीएस जो आता है वो क्या था? Book value into return on equity. बोले वो दोनों निकाल के बताइए। तो ठीक है sir, book value per share तो हमको आता निकालना, book value per share net worth कहाँ गया भाई? ये है शायद, इन दोनों को जोड़ दो तो यहाँ कितना जाएगा? बारह लाख, और यहाँ तो है ही नहीं आठ लाख, तो बारह लाख डिवाइडेड बाय कितना नंबर ऑफ शेयर्स कहाँ है? एक लाख, और आठ लाख डिवाइडेड बाय नाइनटी, तो ये आ जाएगा बुक वैल्यू पर शेयर। ये आ गया बारह रुपये दस रुपये। और रिटर्न ऑन इक्विटी कैसे है? तो बेटे बात समझने की कोशिश करो, बुक वैल्यू पर शेयर मतलब आप कितना परसेंटेज कमा रहे हो, ईपीएस, एक शेयर की बुक वैल्यू पे आप कितना कमा रहे हो, this is return on equity. मतलब इक्विटी शेयर के लिए आप कितना कमा रहे हो, that's it. तो ईपीएस डिवाइडेड बाय, तो ये आ गया रिटर्न ऑन इक्विटी। तो सबसे पहले शेयर प्राइस को हमने डिकम्पोज किया ईपीएस और प्राइस अर्निंग रेशियो से, और उसके बाद हमने ईपीएस को सेग्रीगेट किया दो कंपोनेंट उसके, किसका, बुक वैल्यू पर शेयर और रिटर्न ऑन इक्विटी। खास बात जो फोकस करने वाली है, क्योंकि अब ध्यान देना ये क्वेश्चन मेरा बना हुआ है इसलिए मैं फटाफट से ये क्वेश्चन हमने पहले बनाया हुआ। मार्केट प्राइस किसका ज्यादा सर? बीए लिमिटेड का ज्यादा है, ठीक है। ईपीएस किसका ज्यादा सर? बीए लिमिटेड का ज्यादा है। प्राइस अर्निंग किसका ज्यादा है? सर बीए लिमिटेड का ज्यादा है। Good. Book value per share sir BA limited, return on equity किसका? BA limited. क्या हर चीज बीए लिमिटेड का ज्यादा है? हाँ सर, बीए लिमिटेड की हर चीज ज्यादा है। गुड। अभी आगे और देखो, estimate future EPS growth rate. Growth rate, growth rate का फॉर्मूला बचपन से पढ़ा है, क्या है? G is equal to B into R. B का मतलब क्या होता है सर? सर बी का मतलब होता है रिटेंशन रेशियो। क्या डिविडेंड पे आउट रेशियो दिया है चालीस परसेंट, तो रिटेंशन रेशियो कितना आ गया? साठ परसेंट। यहाँ साठ परसेंट, तो रिटेंशन कितना है? आर का मतलब होता है रिटर्न ऑन इक्विटी, जो ऑलरेडी हमने निकाला हुआ है। अगर मैं बी को आर के साथ मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या आ जाएगा? Growth rate.
डिविडेंड पे आउट रेशियो दिया है तो रिटेंशन रेशियो निकलेगा, रिटर्न मल्टीप्लाई, तो यहाँ ग्रोथ रेट है टेन, तो बोलो ग्रोथ रेट किसमें ज़्यादा? सर ग्रोथ रेट है बीए लिमिटेड में ज़्यादा। तो साहब कंपनी बेहतरीन कंपनी, हर चीज अच्छी है, स्ट्रांग है। कौन सी कंपनी? Sir BA limited. बस वो आपको समझाने की कोशिश कर रहा है कि सर जी बीए लिमिटेड बहुत स्ट्रांग कंपनी है, बहुत अच्छी कंपनी है, किसकी अपेक्षा? डीए लिमिटेड की। ऐसा क्यों पूछ रहा है वो मैं आपको अभी क्वेश्चन के साथ साथ समझाऊँगा। चलो आगे, पॉइंट नंबर वन हो चुका है, टू हो चुका है, थ्री, थ्री इंपॉर्टेंट है। लिखा है बेस्ड ऑन, हम्म, अब दिख रहा होगा, लिखा based on expected operating synergy BA limited estimate that intrinsic value of DA limited would be rupees twenty per share on its acquisition. BA limited कह रहा है किसको खरीदने का सोच रहा है? डीए लिमिटेड को। और बीए लिमिटेड का ये कहना है कि साहब आपके कंपनी की मार्केट प्राइस नो डाउट पंद्रह रुपए, पंद्रह रुपए, लेकिन एक बात बताएँ, आपकी कंपनी को अगर हम परचेस कर लेते हैं ना तो आपकी कंपनी हमारी नज़रों से देखो तो आपके कंपनी की शेयर की कीमत पंद्रह रुपए नहीं है, कितने रुपए है? तो बोले बीस रुपए है साहब, बीस रुपए। वो बता रहा है ये कंपनी हमारे लिए बहुत अच्छी है, मार्केट में क्या चल रहा है उसको भूल जाओ, बीस रुपए है हमारे हिसाब से, तो हम आपके शेयर के लिए आज भी बीस रुपए देने को तैयार हैं, उससे ज़्यादा नहीं दे सकते, उससे ज़्यादा देने का मतलब ही नहीं बनता। बोले ठीक है। You are required to develop a range of justifiable equity share exchange ratio and can be offered by BA Limited to shareholder of DA Limited based on your analysis. Part 1 2, would you expect the negotiated term to be closer to the upper or lower exchange ratio? Sir क्या बोला, सर क्या बोला, बिल्कुल दिमाग खराब हो गया। बताओ शेयर एक्सचेंज रेशियो क्या होगा किसी भी हालत में। अ, उस शेयर एक्सचेंज रेशियो तो सीधी, सीधी सी बात है, value per share of vendor company divided by value per share of purchasing company. तो वेंडर कंपनी के शेयर की वैल्यू कितनी है? अगर मैं बीए लिमिटेड तो मैं कहूँ बीस रुपए से एक पैसा ज्यादा नहीं, मैक्सिमम बीस। और अगर मैं हूँ डीए लिमिटेड, मैं कहूँगा जितना ज्यादा देना दे दो, पंद्रह से एक पैसा कम नहीं। अगर पंद्रह रुपए से भी आप कम ऑफर कर रहे हो तो साहब मैं आपको क्यों दूं शेयर, मैं मार्केट में ही बेच देता।
It means DA limited क्या बोलेगा, पंद्रह से एक पैसा कम नहीं, मिनिमम, मिनिमम पंद्रह चाहिए। और बीए लिमिटेड बोले मैक्सिमम बीस, उससे एक पैसा ज्यादा नहीं। It means share exchange ratio क्या हो सकता है, एक रेंज बताना, रेंज। तो minimum share price of share of पंद्रह रुपए, तो उस हिसाब से शेयर एक्सचेंज रेशियो निकालो पंद्रह बाई चालीस, तो point three seven five. DA limited इससे कम नहीं लेगा। और बात है इंट्रिंसिक वैल्यू, डीए लिमिटेड की इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी है, बीस रुपए। बीए लिमिटेड बोलता है भाई आपके शेयर की वर्थ हमारे लिए बीस रुपए है, तो बोले हम इससे ज्यादा नहीं देंगे। तो रेंज किधर हो गई, इससे कम नहीं होगा, इससे ज्यादा नहीं होगा। तो शेयर एक्सचेंज रेशियो होगा क्या, अब सवाल ये है, point five is to one होगा कि point three seven five is to one होगा, इसी के बीच में होना है, इससे कम हो नहीं सकता, इससे ज्यादा हो नहीं सकता। तो बताओ भाई ये जो नेगोशिएशन चलेगा वो किधर जाएगा, ये क्या बोलेगा बी ए लिमिटेड इससे कम करने की, इससे ज्यादा तो मैं दूंगा ही नहीं, इससे कम करने की कोशिश करेगा, जितना कम हो सके कर देते हैं। और डीए लिमिटेड इससे बढ़ाने की कोशिश करेगा। अब किस तरफ जाएगी डील, नेगोशिएशन इस तरफ होगा, किस किसके ज्यादा क्लोज होगा, सोच के बताओ। कम से कम देने की कोशिश करेगा कौन, बीए लिमिटेड। और हो सकता है डीए लिमिटेड को मान जाए, इसके ज्यादा क्लोज होगा। क्यों सर, क्यों? बीए लिमिटेड बहुत सफाई देगा, बोले देखो सुनो, आ, कौन, डीए लिमिटेड, डीए लिमिटेड हम आपको इतना देंगे। बोले नहीं हमको ज्यादा चाहिए ऐसा वैसा। बोले सुनो मेरी बात, हर मामले में हम आपसे आगे, आप ईपीएस देख लीजिए, आप ग्रोथ रेट ले लीजिए, आप डिविडेंड पे आउट रेशियो देख लीजिए, और डिविडेंड पे आउट रेशियो छोड़ो, रिटर्न ऑन इक्विटी देख लीजिए, बुक वैल्यू पर शेयर दीजिए, पार्ट वन और पार्ट टू हमने जो किया था पॉइंट उसका एनालिसिस देख लीजिए, हर मामले में हम आपसे आगे हैं। और आपके शेयर होल्डर हमारी कंपनी में आके खुश हो जाएंगे, खुश खुश ही रहेंगे पक्का, क्योंकि उनको हर चीज में फायदा है ना। तो जो आपके शेयर होल्डर से पूछ लो आप चाहो तो, वो तैयार हो जाएंगे, इस, इस शेयर एक्सचेंज रेशियो पे भी तैयार हो जाएंगे। हम हर मामले में फंडामेंटली आपसे अच्छे हैं, तो प्लीज इस पर डील क्लोज करते हैं, बात खत्म। यही चीज पूछा है क्या, देख लो, based on expected operating synergy, ये तो हो गया था यहाँ, you are required to develop a range, ठीक है, that can be offered by BA Limited to the shareholder of DA based on your, your analysis part 1 and part 2। बोले ये पार्ट 1 एंड 2 में जो एनालिसिस किया ना, इसके हिसाब से बताइए कि जो नेगोशिएशन होगा वो किसके क्लोज रहेगा, अपर लिमिट के कि लोअर लिमिट के।
तो यही बस बताएँ। The fundamental of DA limited are weak, ठीक, as reflected by lower MPS, EPS, price earning ratio, return on equity, growth rate, etcetera etcetera. Hence exchange ratio should be fixed closer to the lower limit. That's it. ये लिखना था आपको। ठीक है सर, मतलब अच्छा था ये क्वेश्चन देखा जाए तो। आगे क्या बोल रहा, पोस्ट MERGER ईपीएस वो तो हम निकाल ही लेंगे। अगर शेयर एक्सचेंज रेशियो ये वाला नहीं, बोले इस पर डील फाइनल हो गई point four is to one. अब डील, अभी तक तो डील ही फाइनल नहीं हुई थी सर, पॉइंट नंबर फोर पे डील फाइनल हुई कि हम पॉइंट फोर शेयर इश्यू करेंगे। तो आपको निकालना पोस्ट MERGER ईपीएस और आपको बताना ईपीएस एक्रीशन हो रहा है या डाइल्यूशन हो रहा है, मतलब ईपीएस इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है, कंपैरिजन करके ये तो हमने किया हुआ है, ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो point four is to one, तो कंबाइन अर्निंग कितना, दो दस और नाइन्टी नाइन, एक लाख शेयर और सामने वाली कंपनी अस्सी हज़ार शेयर्स है, उसमें पॉइंट फोर देंगे तो ये आ जाएगा post two point three four one. EPS before merger BA का था दो रुपये दस पैसे, आफ्टर MERGER है पॉइंट, तो इसका क्या हो रहा है, एक्रीशन हो रहा, बढ़ रहा। और इसका ईपीएस था one point two three seven five, पर यहाँ हमको इक्विवेलेंट करना पड़ता है, मैं फिर से बता रहा हूँ, it mean जो भी ईपीएस है शेयर एक्सचेंज रेशियो से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ क्या हो रहा है, डाइल्यूशन हो रहा है, ईपीएस कम हो रहा है। ये पूछा था इंपैक्ट, और क्या पूछा, Based on point four is to one exchange ratio, assume that BA Limited pre-merger price earning ratio will continue after merger. Estimate the post-merger market price. वही निकालना post merger, merger market price और एक्रीशन और डाइल्यूशन, मतलब यार सिंपल हो गया ये तो। ईपीएस कितना निकला था, किधर गया ये है, इसको मल्टीप्लाई कर देना होगा शायद, सॉल्यूशन है क्या, हाँ ये है two point three four one nineteen, तो ये आ गया पोस्ट MERGER एमपीएस। बस चालीस था, पंद्रह था, इक्विवेलेंट निकालोगे तो ये एक्रीशन हो रहा है और ये भी एक्रीशन हो रहा है, क्यों होगा ये तो मैंने आपको वजह बता दी बस, और खत्म हो गया क्वेश्चन। तो देखा जाए क्वेश्चन बड़ा जरूर था लेकिन क्वेश्चन अच्छा था। और सुनो ये क्वेश्चन आता है सर, तो प्लीज करोगे, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन में, ये लीजिए, ये भी क्वेश्चन अच्छा है और ये मैंने आप लोगों के लिए उठाया है, अच्छे अच्छे क्वेश्चन लिया। लिखा T limited E limited are in the same industry, ठीक है भाई। The former is in negotiation for ACQUISITION of the latter, मतलब ये परचेसिंग कंपनी, लेटर ये हो गई, ये हो गया vendor company.
Important information about two companies as per their latest financial statement is given below. दस रुपए का एक शेयर है, तो ये क्या है भाई, नंबर ऑफ शेयर है क्या? हाँ, equity share out number of shares हो गए। डेट भी है, टेन परसेंट डिबेंचर है, ट्वेल्व परसेंट इसका है, इसका डेट है पाँच सौ दस का दस परसेंट मतलब फिफ्टी एट लाख इंटरेस्ट आएगा। और इसका भी लिखा अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के माइनस करने से पहले, डेप्रिसिएशन के माइनस करने से पहले और टैक्स के माइनस करने से पहले अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट एंड ये दे रखा ये और ये, ठीक है। मार्केट प्राइस पर शेयर दिया हुआ। टी लिमिटेड, अब देखो बेटे, एक है टी लिमिटेड और एक है ई लिमिटेड। अब देखो हो क्या रहा, बोले टी लिमिटेड प्लान किया offer a price for E limited. T limited का क्या प्लानिंग है, बोले हम पूरा बिजनेस खरीदेंगे, business as a whole which will be seven times ये। बोले सामने वाली कंपनी को हम खरीद लेंगे और बोले देंगे कितना, बोले हम देंगे जितना इसका earning before interest depreciation and tax है उसका सात गुना ज्यादा पेमेंट करेंगे, सात गुना ज्यादा। हाँ, लेकिन इसका सात गुना ज्यादा, पर उसमें से पहले हम डेट को क्या कर देंगे, माइनस, और उसके बाद जो पैसा बचेगा हम शेयर्स इश्यू कर देंगे। अच्छा, डेट माइनस करने के बाद जो पैसा बचा वो इक्विटी शेयर का, वो हमारा नेट कंसिडरेशन माना जाएगा। ये किसका प्लानिंग चल रहा था, टी लिमिटेड। ऐसे साहब ई लिमिटेड क्या बोल रहे जरा देखते हैं। ई लिमिटेड कहता है कि ई लिमिटेड बोले हमको ये सब कहानी नहीं चाहिए, बोले हमारे लिए सिंपल सी बात है, हमें one share in T limited, हमारे, हमारे दो शेयर के बदले में प्लीज आप एक शेयर दे दीजिएगा, और मार्केट प्राइस के हिसाब से जो भी मार्केट प्राइस है हम तैयार हैं। टैक्स रेट दिया थर्टी परसेंट, भाई ये टैक्स रेट बीच में क्यों दे दिया, अच्छा खासा तो चल रहा था। मांग क्या रहा, नेट कंसिडरेशन पेएबल, तो दोनों के एंगल से सोचना पड़ेगा। टी लिमिटेड के हिसाब से नेट कंसिडरेशन कितना और ई लिमिटेड के हिसाब से नेट कंसिडरेशन कितना। Number of shares to be issued by T limited, ठीक है। EPS of T limited after, EPS निकालना है, उसके लिए तो अर्निंग निकालना पड़ेगा, इंटरेस्ट माइनस होगा, डेप्रिसिएशन का तो कुछ दिया ही नहीं है, टैक्स माइनस हो सकता है, टैक्स का रेट दिया, ठीक है, डेप्रिसिएशन जीरो मान के चलेंगे और क्या। Expected market price per share of T limited after acquisition, ये सब तो ईपीएस के बाद होगा। State briefly the advantage to T limited from the acquisition, calculation ऐसा ऐसा दिया, ठीक है। अभी क्या करें सुनो, टी लिमिटेड के एंगल से बात करते ये सब चीज, तो सबसे पहले ईपीएस लगेगा ना, तो ईपीएस निकाल तो लेते फिर सोचते हैं। अच्छा दोनों का निकाला इनकम स्टेटमेंट, टेंशन खत्म, ये दिया है, ठीक है। इंटरेस्ट माइनस हो गया 58 और 240 का 12.5 परसेंट।
कितना आ रहा है भाई? ठीक है, दो सौ चालीस into twelve point five percent thirty. Earning before tax आ गया, टैक्स हो गया, तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया, नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड हो गया तो ये ईपीएस आ गया, यही चाहिए था। मार्केट प्राइस दिया तो प्राइस अर्निंग रेशियो आ गया, ठीक है। अब आपको ना अलग अलग एंगल से बात करनी है। सबसे पहले बात किसके एंगल से कर लेते हैं, T limited, net consideration payable. तो वो बोल रहे थे जितना इनका अर्निंग बिफोर एक्सेट्रा क्या क्या नाम है ये, इससे सात गुना ज़्यादा पेमेंट करेंगे, ठीक है भाई हो गया, पर डेट माइनस करेंगे तो ये हम नेट कंसिडरेशन दे देंगे, तो ठीक है। तो टी लिमिटेड कितना देने को तैयार है, इतना नेट कंसिडरेशन। अब पूछा दूसरे पॉइंट में कि बताओ कितने शेयर इश्यू करेंगे, तो भाई हमारी कंपनी का शेयर का प्राइस कितना है 220, तो हम इतना और एक शेयर 220 का इश्यू करेंगे तो हम मैक्सिमम इतना शेयर इश्यू करेंगे। पोस्ट MERGER ईपीएस, ईपीएस निकालना है तो भाई अर्निंग आफ्टर टैक्स ये और ये, इन दोनों को जोड़ देंगे। और हमारी कंपनी में पहले से शेयर्स कितना है 12 लाख, और हम नए शेयर इतने इश्यू करेंगे 2.60 अप्रॉक्स, तो ये आ गया पोस्ट MERGER ईपीएस। फिर मांगा पोस्ट MERGER एमपीएस, तो प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। ये किसके हिसाब से, टी लिमिटेड के हिसाब से। ई लिमिटेड तो भाई साहब ये बोल रही थी कि दो के बदले में एक चाहिए, चलो तो देखते हैं नेट कंसिडरेशन। अच्छा और भी कुछ बचा क्या, क्या टी लिमिटेड एडवांटेज में है? हाँ, अभी टी लिमिटेड वाला ही चल रहा था, सॉरी पांचवा भी पॉइंट है मेरे पास, क्वेश्चन नहीं है, अब क्वेश्चन देखना, पांचवा पॉइंट है सर, देख ही लेते ना। हाँ पूछा था टी लिमिटेड एडवांटेज में है कि नहीं, इसके अलावा पॉइंट नंबर फाइव और पूछा। तो साहब ये बताओ पोस्ट MERGER एमपीएस है दो सौ छब्बीस रुपये और प्री MERGER एमपीएस था दो सौ बीस रुपये, तो ये तो एडवांटेज में है कितने रुपए, छः रुपये पाँच पैसे। अगर इसके हिसाब से काम होता है तो। अब किसके एंगल से बात करेंगे हम सर, अब हम बात करेंगे ई लिमिटेड, दो के बदले में एक, नंबर ऑफ शेयर्स कितने सामने है छह लाख, तो पॉइंट फाइव, कितने शेयर इश्यू हो गए तीन लाख, और एक शेयर सामने वाली कंपनी कितने में इश्यू कर रही है 220, तो इनको भाई 660 लाख रुपए मिलेगा ई लिमिटेड के प्लान से, ठीक है 660 लाख रुपए। Number of shares to be issued, ये तो हो गया ना यार, तीन लाख टाइम पास क्या। पोस्ट MERGER ईपीएस, तो पोस्ट MERGER ईपीएस के 240 प्लस 60, समझ गया ना, 240 प्लस 60 ये हो गया, और नंबर ऑफ शेयर 12 लाख तो हमारी कंपनी के थे, और नए शेयर कितने इश्यू करोगे तीन लाख, तो पोस्ट MERGER ईपीएस मल्टीप्लाई कर देंगे तो 220 आ गया, पोस्ट MERGER एमपीएस हो गया। और टी लिमिटेड प्राइस पहले कितना था, T limited price of share not change, T limited को फायदा है कि नहीं, टी लिमिटेड को, तो टी लिमिटेड को यहाँ लॉस नहीं है, प्रॉफिट भी नहीं है, बराबर। इट मीन्स चाहे हम, हम अपने हिसाब से काम करें, चाहे हम आपके हिसाब से काम करें, हमें किसी भी हालत में लॉस नहीं हो रहा। ठीक है जी, कैसा था क्वेश्चन? बेहतरीन सर, आगे चल रहा है। चलो जी, अब आगे चलते हैं और अब बात करेंगे हम लोग डीमर्जर की। सर डीमर्जर, मर्जर अलग होना, सॉरी एक साथ मिलकर काम करना, डीमर्ज मतलब अलग करना। एक ही क्वेश्चन है हमारे प्रैक्टिस मैनुअल में और ये क्वेश्चन है आपके सामने। क्या लिखा जरा देख लेते हैं। The following information is, is relating to Fortune India Limited. एक कंपनी है फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड, ठीक है, having two division, pharma division and fast moving consumer good FMCG, सीधा सा यार। तो भाई एक कंपनी है फॉर्च्यून लिमिटेड और उसके दो डिवीजन है, कौन कौन से? एक फार्मा डिवीजन है और एक एफएमसीजी है। Paid up share capital of Fortune India Limited. Fortune India Limited एक कंपनी, उसका फार्मा और एफएमसीजी। फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड की पेड अप शेयर कैपिटल है तीन हजार लाख इक्विटी शेयर्स, तीन हजार लाख इक्विटी शेयर्स, और शेयर कितने का? एक रुपया का एक। Fortune India Limited decide to demerge pharma division as Fortune Pharma Limited. ये क्या कर रहा है? बोले एफएमसीजी डिवीजन है और फार्मा डिवीजन है, बोले फार्मा डिवीजन को हटा देते हैं और फार्मा क्या नाम है लिमिटेड बना देते हैं, फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड, और एफएमसीजी रखते हैं। इट मीन्स वो डीमर्ज कर रहा है, कौन से डिवीजन को हटा रहा है? फार्मा डिवीजन को हटाकर फार्मा प्राइवेट लिमिटेड ऐसा कुछ बना रहा है, फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड, और एफएमसीजी अलग, एफएमसीजी अलग, फार्मा डिवीजन अलग। मतलब सर, मतलब सीधी सी बात है, फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड एक फार्मा डिवीजन है और एफएमसीजी, तो ये हटके क्या बन गया? ये बन गया फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड। ठीक है, ओके सर। आगे लिखा है डिटेल ऑफ, और ये डीमर्जर कब हो रहा है? एक अप्रैल 2009 को। Details of Fortune India Limited thirty first March 2009 and Fortune Pharma Limited एक अप्रैल 2009 आर के। फिर से पूरी कंपनी एज अ होल की ये इंफॉर्मेशन है, मतलब इसमें दोनों चीजें सर, एफएमसीजी भी है इसमें और इसमें किसमें है, फार्मा भी है। सर कैसे बोल सकते हो? क्योंकि ये इंफॉर्मेशन डीमर्जर से पहले की है और ये एक अप्रैल की इन्फॉ, इसमें सिर्फ फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड मतलब ये न्यू कंपनी की इंफॉर्मेशन है, ये जब डीमर्ज नहीं हुए थे और इसमें से कुछ पार्ट इधर चला गया तो बोलो एफएमसीजी में कितना बचा होगा निकाल सकते हैं। Outside liability secured loan, outside liability में secured, unsecured, current liability, fixed asset, investment, current asset, loans and advances and deferred tax. देखा, board of company has decided to issue necessary equity shares of Fortune. Board of director of the company has decided to issue necessary equity shares of Fortune Pharma Limited rupees 1 each without any consideration to shareholder of Fortune India Limited. For that purpose, following points to be considered. सुनना ध्यान से मेरी बात। एक कंपनी थी, कंपनी का नाम क्या था? Fortune India Limited. मैं शेयर होल्डर था फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड का, शेयर होल्डर था, जिसमें एफएमसीजी भी थी, जिसमें फार्मा भी था। अलग हुआ, दोनों डिपार्टमेंट अलग हो गए। तो भाई जो अलग हो रहा फार्मा डिवीजन, ठीक है, फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड बन रहा है, उसमें तो मैं शेयर होल्डर हूं ही और इधर भी मैं शेयर होल्डर हूं। बात समझने की कोशिश करो, मैं शेयर होल्डर हूं किसका? मैं शेयर होल्डर हूं फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड का। मुझ पे मेरा कंट्रोल है एफएमसीजी में भी और फार्मा डिवीजन में भी। एग्री? जब फार्मा डिवीजन अलग कर रहे हो तो नो डाउट इसके शेयर्स, शेयर होल्डर अलग हो गए, पर भाई मुझे मिलना चाहिए ना यार, अल्टीमेटली तो मैं शेयर होल्डर ही हूं, भले मैं फॉर्च्यून इंडिया का हूं, लेकिन वो जो आप अलग कर रहे हो ना फार्मा डिवीजन, भाई उसके शेयर्स दो ना, राइट तो मेरा ही है, मैं ही तो ऑनर हूं किसका, एफएमसीजी का भी और फार्मा डिवीजन का भी, तो भाई उसके शेयर्स भी मुझे दो। तो यही लिखा है, board of director of company ने डिसाइड किया कि हम शेयर इश्यू करेंगे किसके, न्यू कंपनी के, फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड के। किसको, फॉर्च्यून इंडिया, मुझे ही। जब आप अलग कर रहे हो तो नो डाउट मैं फॉर्च्यून इंडिया का शेयर होल्डर हूं, पूरी कंपनी का। जब उस डिपार्टमेंट को अलग कर दी, हालांकि मैं ही मालिक था पर अलग कर रहा है, तो भाई उसका भी तो शेयर लो। और सुनो, मुझसे पैसे तो मांगना मत, मेरा ही डिपार्टमेंट, मैं ही ऑनर, आप मुझे कैसे दे सकते हो? यही कुछ था, समझा चुका हूं, डिटेल में समझा। Without any consideration to the shareholder of Fortune India Limited, ठीक, फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड का shareholder, for that purpose following points is to be considered. क्या क्या पॉइंट्स है लिखा, estimated profit, estimated profit for the year 19, estimated मतलब फ्यूचर में होने वाला प्रॉफिट 11,400 लाख है कंपनी का। कंपनी मतलब ये अब एफएमसीजी हो गई क्योंकि एस्टिमेटेड है एफएमसीजी का, और 1470 किसका होगा, फार्मा का, फॉर्च्यून फार्मा का, ठीक है। एस्टिमेटेड मार्केट प्राइस एफएमसीजी वाला फॉर्च्यून फार्मा का, नहीं ये तो फार्मा का 24.5, estimated market price of Fortune Pharma Limited मतलब न्यू कंपनी का। Average price earning ratio FMCG sector का है 42, और फार्मा सेक्टर का है 25, which is to be expected for both the companies. ठीक है, रेशियो अब मांगा क्या, the ratio in which share of Fortune Pharma are to be issued to the shareholder of Fortune India Limited. वो कह रहा साहब, सुनना ध्यान से, मैं शेयर होल्डर हूं किसका, फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड, मतलब एज ए होल, जब कंपनी डीमर्जर नहीं हुई थी तब मैं शेयर होल्डर था। अब साहब इन्होंने फार्मा डिवीजन अलग कर दिया, बिल्कुल, तो मुझे शेयर चाहिए, तो बोले बताओ आपके पास अगर एक शेयर है तो आपको फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड के कितने शेयर मिलेंगे, ये शेयर्स। ये वाला पॉइंट अच्छा था और इसको निकालने का तरीका ही अलग है, मेथड ही अलग है, बिल्कुल मजा आ जाएगा। अभी सुनो, अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना है, ध्यान से सुनना, 1470। सर 1470 किसका है, 1470 किसका है, 1470 फार्मा डिवीजन का। अच्छा सर, तो अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना होने वाला है, 1470। मार्केट प्राइस दिया है चौबीस रुपये पचास पैसे, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है 25। सोच के बताना, अगर मार्केट प्राइस मालूम है, अगर प्राइस अर्निंग मालूम है, तो क्या एस्टिमेटेड ईपीएस निकल सकता है? हाँ सर, ये निकला ईपीएस। अगर आपको अर्निंग आफ्टर टैक्स मालूम है न्यू कंपनी का और आपको ईपीएस मालूम है, तो क्या नंबर ऑफ शेयर्स निकल जाएंगे? यस, this divide. तो number of shares new company के फॉर्च्यून कितने शेयर्स हैं, 1500। इसका मतलब सोच लो बेटे, बात खत्म। जब कंपनी एक थी फॉर्च्यून, तब 3000 शेयर्स थे। जब फार्मा डिवीजन अलग हुआ तो उन्होंने 1500 शेयर्स ही इश्यू किए। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि हर एक, हर दो शेयर के बदले में एक ही शेयर इश्यू हुआ है नई कंपनी का। It mean share exchange ratio निकल गया point five is to one. ये खेल है बेटे, बस ये वाला पॉइंट थोड़ा सा हटके है इसमें, ये वाला पॉइंट, इस पे थोड़ा सा ध्यान से काम करना, ठीक है। आगे तो फिर इजी है, आगे तो कुछ है नहीं। आगे क्या मांगा है, एक्सपेक्टेड एमपीएस निकालना है। किसका निकालना, Fortune India Limited. Fortune India Limited मतलब बच्चे हो एफएमसीजी 11400 है, ठीक है। नंबर ऑफ शेयर्स कितना है, ऑलरेडी 3000 है, इसका ईपीएस निकल गया और ईपीएस को प्राइस अर्निंग से मल्टीप्लाई कर दिया तो एमपीएस निकल गया। सिंपल था ये, और कुछ नहीं। इसके बाद और क्या मांगा है, book value per share of both immediately after demerger. Book value मतलब assets minus liability. Equity share capital reserve तो दिया नहीं है, तो एसेट्स माइनस लायबिलिटी कर देंगे। एसेट्स सुनो किस किस का मांग रहा है कंपनी, आप ये किसका है, ये था टोटल डीमर्जर से पहले, उसमें से किसका हटा देंगे, न्यू कंपनी का हटा देंगे, तो बचा हुआ किसका बचेगा, फिर फॉर्च्यून, मतलब इसमें से कुछ पार्ट किसको मिल गया, फॉर्च्यून फार्मा, तो बचा हुआ फॉर्च्यून इंडिया का ही तो होगा। बात समझ में आ रही है ना? It means आप इसको जोड़ो, टोटल कितना हो रहा है, एसेट्स।
ये किस किस का है? ये दोनों का मिलाकर बीस हज़ार चार सौ प्लस बारह हज़ार तीन सौ प्लस माइनस दो सौ। तो अगर मैं कहूँ टोटल एसेट्स कितना है सत्तर हज़ार, उसमें से इसका सेवन सेवन फोर जीरो, ये कितना है? ये है पच्चीस हज़ार एक सौ। तो अगर मैं कहता हूँ सत्तर हज़ार में से पच्चीस हज़ार एक सौ है फॉर्च्यून फार्मा का, तो बताओ एफएमसीजी सेक्टर का कितना होगा बचा हुआ? फोर्टी फोर नाइन हंड्रेड। ये कौन सा है? ये फॉर्च्यून इंडिया का बचा हुआ रिमेनिंग, और ये फॉर्च्यून का, तो बुक वैल्यू निकाल लेंगे इसी तरह से। तो वही किया उन्होंने, उन्होंने कहा फॉर्च्यून इंडिया जब दोनों एक साथ थे तो सत्तर हज़ार था, फार्मा को पच्चीस एक सौ मिल गया तो एफएमसीजी वाला इतना बचा। ठीक, लाइबिलिटी भी ऐसे ही किया तो नेट एसेट आ गया डिवाइडेड बाय यहाँ पंद्रह सौ शेयर्स और यहाँ तीन हज़ार है, तो ये आ गया बुक वैल्यू पर शेयर। ठीक, क्वेश्चन अच्छा है बेटे, देखकर जाना है, किसी भी हालत में देखकर जाना है आपको। ठीक है सर, चले अगले क्वेश्चन पे। यस, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन आने की तो भी पॉसिबिलिटी बनती है। ये वाला क्वेश्चन जो दिख रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, लिखा the CEO of a company thinks that shareholder always look for EPS. ठीक है भाई, therefore he consider maximization of EPS as his company's objective. सभी का ऑब्जेक्टिव होता है। His company's current net profit, कौन सी वाली कंपनी पता नहीं जो भी चल रही है, बोले अभी प्रॉफिट कितना है अस्सी लाख और प्राइस अर्निंग रेशियो है टेन पॉइंट फाइव। और ये जो है भाई साहब ये कोई और कंपनी खरीदना चाहते हैं जिसकी अभी नेट प्रॉफिट है फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव लैक्स और प्राइस अर्निंग रेशियो है टेन टाइम्स। मांग क्या रहा है? What is the maximum exchange ratio which the CEO should offer so that he could keep EPS important? He could keep EPS at current level. Exchange ratio बताना है ताकि ईपीएस, ईपीएस सेम रहे। तो सबसे पहले काम क्या, पहले थोड़ा हम एक इंफॉर्मेशन लिख देते दोनों कंपनी के विषय में। Purchasing company, vendor company, PAT दिया था, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है कि दोनों का?
हाँ दोनों का दिया। प्राइस अर्निंग रेशियो दिया तो नो डाउट एमपीएस निकल गया। अगर एमपीएस निकल गया, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया हुआ है, एमपीएस है प्राइस अर्निंग रेशियो है तो ईपीएस निकल जाएगा। बोलो हाँ हाँ। अगर ईपीएस मालूम है, अगर पैट मालूम है, जैसे अभी किया था तो पैट डिवाइडेड बाई तो क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ शेयर्स। अब वो बोल रहा है कि शेयर एक्सचेंज रेशियो क्या होना चाहिए, शेयर एक्सचेंज रेशियो क्या होना चाहिए कि पोस्ट MERGER ईपीएस भी कितना हो, चार। सर इसका मतलब है कि शेयर एक्सचेंज रेशियो ईपीएस के बेसिस पे किया जा सकता है। हाँ, फिर मैं क्या कर सकता हूँ, ten point five divided by four, answer आएगा two point six two five. ये आ गया। अल्टरनेटिव आप ऐसा भी कर सकते हो, पहला तो ये तरीका, अल्टरनेटिव ये कर सकते हो, ईपीएस कितना रख देंगे चार, कंबाइंड अर्निंग जोड़ देंगे कितना कितना अस्सी और पंद्रह point seven five, number of shares कितना हो गया पहले से कितना है बीस, और यहाँ x, तो x की वैल्यू निकल जाएगी, x की वैल्यू आ गई। आप ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। ये मैं करवाया हूँ इसलिए मैं थोड़ा स्पीड से चल लिया, ठीक है। तो पॉइंट नंबर वन तो हो गया। पॉइंट नंबर टू क्या बोल रहा है भाई साहब, ये क्या कह रहा है, ये अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला। बोले जो सीईओ है वो बोलते हैं हम शेयर के बदले में शेयर नहीं देंगे, हम पैसा ले लो, पैसा ले लो भाई, खत्म करो। साहब जी पैसे कहाँ से लाओगे? सर हम बैंक से ले लेंगे। वही बोल रहा है कि हम क्या करेंगे, बोरो करेंगे पंद्रह परसेंट के हिसाब से और हम टारगेट कंपनी को खरीद लेंगे, सीधा सीधा क्या पेमेंट कर देंगे, कैश का पेमेंट कर देंगे। तो बताइए कितना कैश का पेमेंट करे कि ईपीएस मेंटेन रहना चाहिए, टैक्स का रेट कितना है thirty percent. No doubt, borrowing करोगे तो इंटरेस्ट दोगे, इंटरेस्ट दोगे तो टैक्स सेविंग्स होगा होगा, इतना तो हम समझदारी से काम कर सकते हैं। देखते हैं, if we borrow and paid cash to, तो ईपीएस should भी कितना होना चाहिए फोर, कंबाइंड अर्निंग डिवाइडेड बाय नंबर, तो यहाँ फोर आ जाएगा, दोनों की अर्निंग जुड़ जाएगी क्योंकि सामने वाली कंपनी को तो हमने खरीदी। पर इस अर्निंग में से क्या माइनस करना पड़ेगा, इंटरेस्ट। जितना रुपए बोरो करोगे, मान लो बोरो एक्स, उसका पंद्रह परसेंट और उस पर आफ्टर टैक्स टैक्स सेविंग होगा, लेकिन divided by number of share सिर्फ और सिर्फ ये वाला होगा, इसके नहीं आएगा क्योंकि हम शेयर के बदले में शेयर नहीं दे रहे हैं। और जब इसको सॉल्व करोगे, कर लेना, तो आंसर आ जाएगा एक सौ पचास। इसका मतलब अगर हम एक सौ पचास लाख रुपया सामने वाली कंपनी को देंगे, मैक्सिमम दे सकते एक सौ पचास लाख, तो हमारा ईपीएस जो है वो मेंटेन रहेगा। That's it. अच्छा क्वेश्चन है और आपको एक बार देखना है। सर और एक क्वेश्चन, हाँ जी ये वाला क्वेश्चन, ये बेहतरीन क्वेश्चन है बेटे और अच्छा क्वेश्चन है, बहुत धीरे धीरे करना और पता नहीं आ गया तो पढ़ते हैं।
लिखा bank R was established in 2005, ठीक, और बैंकिंग इन इंडिया बहुत अच्छी बात है। Bank is facing do or die situation. भाई क्या हो गया? ओहो, सीए लोगों का मेन चीज यहाँ पकड़ते हैं हम लोग। एनपीए बहुत ज्यादा है भाई, और कितना परसेंट? फोर्टी परसेंट, जबकि कम होना चाहिए, फोर्टी परसेंट एनपीए। और capital adequacy ratio, capital adequacy ratio CAR divided by C R A R, capital adequacy ratio divided by capital risk weighted asset ratio, ऐसा कुछ बोल रहा है। कितना दिया है? फोर परसेंट। कितना होना चाहिए, ज्यादा कि कम? सर पता नहीं सर। कैपिटल जितना रिस्की एसेट्स है, अगर मैं इसको रीड कर, जितना रिस्की एसेट्स है उससे ज़्यादा कैपिटल, जितना रिस्की एसेट्स है उससे ज़्यादा कैपिटल, मतलब सर ये ज़्यादा होना चाहिए। अगर आप इसको पढ़ने की कोशिश करोगे कि यार शेयर होल्डर को जो पैसा लगा है रिस्की एसेट से कितने गुना ज़्यादा लगा है, कितना परसेंटेज लगा है, परसेंटेज या तो परसेंटेज है, खैर वो बाद में समझेंगे। अभी तो एनपीए ज़्यादा, हमको इतनी बात समझ में। नेटवर्थ बहुत अच्छी नहीं है, शेयर जो है वो ट्रेड नहीं हो रहा है, और आठ रुपए के हिसाब से शेयर बिका था भाई, मतलब मार्केट प्राइस आठ रुपए। बैंक की हालत बिल्कुल खराब है। आरबीआई ने ऑडिट करके सजेस्ट किया कि या तो बैंक बंद कीजिए सर, या तो भाई दूसरी बैंक के साथ आप मर्ज कर लीजिए। ठीक है भाई, काश कोई बैंक मिले। और एक बैंक पी है जो प्रोफेशनली मैनेज बैंक है, गुड। और साहब एनपीए बहुत कम है, सिर्फ पांच परसेंट। बताओ साहब, यहां एनपीए चालीस परसेंट था, यहां पांच परसेंट, मतलब अच्छी है। और नेट एनपीए जीरो परसेंट, ठीक है सर, है क्या, ज्यादा डीप में नहीं जाना। कार सोलह percent, capital adequacy ratio है सिक्सटीन परसेंट। इसका मतलब यार ये ज्यादा होना चाहिए तभी अच्छा, हाँ सही बात। और शेयर जो मार्केट में एक सौ अट्ठाईस रुपए के हिसाब से बिक रहा है। और board of director of bank P was submitted the balance sheet detail of both the banks are as follows. देखते क्या, चलो भाई दोनों बैंक की स्थिति देखते हैं। स्थिति ऐसी है, शेयर कैपिटल ये कौन सी कंपनी है, वो बैंक पहली वाली, मतलब सर इसको मैं वेंडर कंपनी बोलूँ और इसको बोलूँ परचेसिंग कंपनी, उससे मुझे ना ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। ये बैंक अच्छी है हर मामले में। पेड अप शेयर कैपिटल देख लीजिए, रिजर्व एंड सरप्लस देख लीजिए, डिपॉजिट्स ज़्यादा है, लायबिलिटी भी ज़्यादा होना, total liability, cash, investment, advances वगैरह वगैरह दिया है।
It was decided to, तो बैंक पी आप खरीदने वाली हो बैंक आर को, तो डिसाइड किया हुआ कि बोले इश्यू किया जाएगा share book value at book value of bank P to share holder of bank R, ठीक है। All assets and liability are to be taken over at book value. बोले हम शेयर इश्यू करेंगे बुक वैल्यू पर, बुक वैल्यू पर, और वेंडर कंपनी की सारी एसेट्स और लायबिलिटी को टेकन ओवर कर लेंगे, ठीक है भाई। स्वैप रेशो कैसे, कितने शेयर के बदले में कितने शेयर, तो ये बताया। बोले the swap ratio weight assign to different parameter, NPA के बेसिस पर, कार के बेसिस पर, एमपीएस के और बुक वैल्यू, ये दोनों तो हमको मालूम था। ईपीएस के बेसिस पे नहीं, इस बार एनपीए बेसिस पे, कार बेसिस पे ये सब बताया, और वेट इस तरह से, ठीक है ना, ऊपर वेंडर कंपनी, नीचे परचेसिंग कंपनी हो गया, ठीक है। What is the swap ratio based on the above weight निकाल लेंगे। How many shares are to be issued, वो भी हो जाएगा। हद हो गई, बैलेंस शीट बनाओ, देखेंगे। Calculate CAR and gross NPA percentage of P. ओहो, तो चलो सबसे पहले ना आपको बहुत सारी चीज़ें लिखनी पड़ेगी इसमें, क्योंकि दोनों कंपनी का एनपीए लिख देंगे, दोनों कंपनी का कार लिख देंगे, दोनों कंपनी का एमपीएस लिख देंगे, दोनों कंपनी का बुक वैल्यू लिख देंगे, और फिर शेयर एक्सचेंज रेशियो निकालेंगे, फटाफट से निकल जाएगा। एनपीए तो दिया है फोर्टी परसेंट, पाँच परसेंट, कार भी दिया है, कैपिटल डिवाइडेड बाई ये फॉर्मूला होता है चार परसेंट और सोलह परसेंट। एमपीएस दिया है कि हाँ आठ रुपये में ट्रेड हो रहा है, एक सौ अट्ठाईस रुपये। नेटवर्थ, नेटवर्थ तो दोनों को जोड़कर ले लेंगे, कोई बात ही नहीं है। नेटवर्थ कैसे निकलेगा, इन दोनों को जोड़ देंगे, दो सौ दस और छः हज़ार, तो नेटवर्थ भी निकल गया, दो सौ दस छः हज़ार। नंबर ऑफ शेयर्स, तो यार जो एक सौ चालीस है ना, हम मान के चल रहे हो कि दस रुपए का एक शेयर चल रहा है, तो चौदह फोर्टीन दस का एक शेयर, और यहाँ कितना जाएगा फिफ्टी। मैं मान के चल रहा हूँ दस रुपए का एक शेयर, अरे उधर क्यों जाता, तो फोर्टीन फिफ्टीन, तो नेटवर्थ तो ये आ जाएगा बुक वैल्यू पर शेयर। अब मेरी बात समझना, हमेशा वेंडर कंपनी ऊपर, परचेसिंग कंपनी नीचे, स्वैप रेशियो निकालने के लिए। जैसे ये कौन सी कंपनी, ये है परचेसिंग कंपनी और ये है वेंडर कंपनी। बस एक बात सोच के बताना, सोचो बच्चे, बुक वैल्यू पर शेयर क्या हमारी कंपनी का ज़्यादा है? हाँ। क्या हमारे लिए अच्छा? बोलो हाँ। हाँ सर अच्छा, गुड, मतलब ज़्यादा मतलब अच्छा, हाँ सर ज़्यादा मतलब अच्छा। एमपीएस क्या हमारी कंपनी का ज़्यादा है? बोलो हाँ हाँ। बोलो अच्छा, हाँ सर अच्छा। क्या कार हमारी कंपनी का ज़्यादा है? हाँ। बोलो अच्छा, हाँ सर बहुत अच्छा, ज़्यादा मतलब अच्छा। एक समस्या है वो है ग्रॉस एनपीए। एनपीए क्या हमारी कंपनी का कम है? बोलो हाँ हाँ।
और कम मतलब अच्छा, इट मीन्स यहाँ खेल है, बाकी तो ठीक है। और अगर मैं निकालूं स्वैप रेशो, अगर इसकी बात करो तो दिख रहा होगा वेंडर कंपनी डिवाइड मतलब आठ बाय एक सौ अट्ठाईस कर सकते हैं, आठ बाई एक सौ अट्ठाईस ये आ गया। उसके बाद किसकी बात कर रहे हैं सर, एक सौ, अ, पंद्रह बाय एक सौ बीस, पंद्रह बाय एक सौ बीस तो ये आ गया, ठीक है। इसमें भी कोई कार की बात कर लो, चार बाय सोलह, चार बाय सिक्सटीन ये भी आ गया। लेकिन यहाँ अगर मैं करूँ चालीस बाय फाइव, चालीस बाय फाइव तो यार शेयर एक्सचेंज रेशो बोलो ज़्यादा आएगा, हाँ हाँ बोलो एक बार, हाँ। अगर फिर मान लो ये एनपीए चालीस परसेंट होता, पचास परसेंट होता और ये पचास बाई फाइव करता तो क्या शेयर एक्सचेंज रेशो और भी ज़्यादा आता? हाँ। इसका मतलब यार क्या बेवकूफ़ी नहीं लग रही है? मतलब यार अगर सामने वाली कंपनी में एनपीए ज़्यादा रहेगा तो शेयर हम और ज़्यादा इश्यू करेंगे, हद हो गई। इट मीन्स जहाँ बात प्रॉफिट्स की आती है वहाँ vendor company divided by purchasing company होता था, लेकिन जहाँ बात लॉस की आती है, लॉस ही है, तो फिर परचेसिंग कंपनी को पाँच को ऊपर लेना पड़ेगा, चालीस को नीचे लेना पड़ेगा। हाँ सर, बस आपको ये इस बात पर फोकस करना है। इट मीन्स आपके लिए जो काम की चीज़ रही सीखने के लिए इस क्वेश्चन में वो थी ये। ये बिल्कुल ध्यान से करना, इसमें गड़बड़ हो सकता। याद करो आप एफिशिएंसी रेशियो निकालते थे कॉस्टिंग में, कहाँ याद होगा, छोड़ो ना, मैं यहाँ क्यों याद करवा रहा हूँ, ठीक है। तो इस पे फोकस करना, यहाँ हो जाएगा five by purchasing by vendor, ठीक है। वेट दे देंगे और वेट दे देंगे तो वेट के हिसाब से शेयर एक्सचेंज रेशियो निकल गया, और शेयर एक्सचेंज रेशियो कितना निकल गया, point one two five is to one, ठीक है, ठीक है। पहला काम हो गया। अब क्या मांगा, number of shares to be issued, वो तो आराम से काम करेंगे। सामने वाली कंपनी में कितने शेयर्स हैं, अच्छा ये है ना यार, ये वेंडर कंपनी है, ये तो गड़बड़ हो जा रहा है। वेंडर कंपनी तो कितने शेयर है, चौदह शेयर एक्सचेंज रेशियो निकला पॉइंट, तो कितने शेयर इश्यू करेंगे, one point seven five lakhs, ठीक है। क्वेश्चन आपके सामने है। और अब क्या मांगा है, balance sheet, balance sheet easy है, कैश जोड़ दोगे, एसेट साइड में कोई दिक्कत नहीं है, बैंक आ जाएगा, इन्वेस्टमेंट आ जाएगा, एडवांसेस, अदर एसेट, इधर कोई दिक्कत नहीं। शेयर कैपिटल में हमारी कंपनी में पहले से शेयर कैपिटल है 500 लैक्स और हम शेयर इश्यू कर रहे हैं 1.75, 10 का एक तो ये आ गया 517.50। रिजर्व एंड सरप्लस में सामने वाली कंपनी का हम रिजर्व टेकन ओवर नहीं कर रहे तो 5500। डिपॉजिट्स भी हो गए। ये कैपिटल रिजर्व कहां से आया, तो सुनो ध्यान से समझना मेरी बात का। सामने वाली कंपनी में नेट एसेट्स कितना, नेटवर्थ कितना है, दोनों मिला के नेट एसेट्स कितना चेक करो बेटे, ये है सर 140 और 70। तो बोलो कितना सर, सामने वाली कंपनी में 210 लाख का नेटवर्थ है, 210 लाख। और कोई इंफॉर्मेशन है क्या, नेट एसेट्स मिल सकता है? चलो 210, ठीक है। तो भाई मैं सामने वाली वेंडर कंपनी की नेट एसेट्स है 210, पर इस 210 के लिए हम जो पेमेंट कर रहे हैं सिर्फ हम 1.75 लाख शेयर इश्यू कर रहे हैं, हम पेमेंट कर रहे हैं पैट 1.75 इंटू दस, मतलब हम पैट कर रहे हैं 17.50 लैक्स। एक तो होता अगर हम ज़्यादा पेमेंट करें तो गुडविल और कम पेमेंट करें तो कैपिटल रिजर्व। तो क्या यहाँ हम कम पेमेंट कर रहे हैं? यस, तो कैपिटल रिजर्व हो जाएगा 210 माइनस 17.5, तो आंसर आ गया 192.5। इन दोनों का डिफरेंस ये आ जाएगा 192.5। This is capital reserve, क्योंकि 210 की चीज आपको मिल गई। अकाउंटिंग में तो आपने अच्छे से पढ़ा है, बाकी ये क्या बैलेंस शीट टैली हो जाएगी? यस, ये बैलेंस शीट टैली हो जाएगी, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद क्या मांगा था? Calculation of CAR and gross NPA after merger. After merger CAR बताना आपको, मतलब वो रेशियो बताना। रेशियो कैसे निकाला जाता है? तो रेशियो कैसे निकाला जाता है? कार का फॉर्मूला। तो क्या था यार, capital divided by risk weighted assets. तो यहाँ कार कितना था 4% और पी लिमिटेड में कितना था 16%। ये दिख रहा है 4 और 16। कैपिटल यहाँ 210 है और 6000 है ही। कैपिटल देख लो, कैपिटल मतलब इक्विटी प्लस रिजर्व, तो उस हिसाब से सी आर ए आर निकल जाएगा, रिस्क वेटेड एसेट्स। इसका कितना 5250, इसका कितना 3750। तो दोनों का कैपिटल कितना हो गया 6210, दोनों का रिस्क वेटेड एसेट्स हो गया इतना। तो क्या पोस्ट मर्जर कार निकल सकता है 14.53%। अच्छा, अब बात किसकी करते हैं, एनपीए। और एनपीए किस पे बनाया जाता है, एडवांसेस। तो यहाँ एडवांसेस कितना था आर में 3500 और यहाँ कितना 27000। ये कहाँ से मिलेगा, आप बैलेंस शीट चेक कीजिए।
अब बैलेंस शीट में ये देखो एडवांसेस पैंतीस सौ और सत्ताईस हज़ार, इसका एनपीए निकाल लेते हैं, सिंपल सी बात है, और जोड़ देते हैं। एनपीए चालीस परसेंट तो ये आ गया नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, इसको टोटल कर लो और इसको टोटल कर लो, दिस दो हज़ार सात सौ पचास non performing asset, total advances ये है। हमसे तो ये मांगा था, ये हमने निकाल लिया, बस बात खत्म। सर क्वेश्चन अच्छा है और आपको किसी भी हालत में करना, किसी भी कंडीशन में ये क्वेश्चन करके जाना, ठीक। चलो जी आगे क्वेश्चन है, एक सिंपल सा पॉइंट है, maximum and minimum exchange ratio. बच्चों के बड़े सारे डाउट्स आते इस टॉपिक, ये सर समझ में ही नहीं आता कि ये है क्या या किसी और तरीके से किया गया, कोई और कुछ नहीं, सिंपल है, कॉमन सेंस लगाओ आंसर आएगा। सुनो मेरी बात, एग्जाम्पल कहता हूँ। ए लिमिटेड भाई बी लिमिटेड को खरीद रहा है, तो ए लिमिटेड हो गई परचेसिंग कंपनी, बी लिमिटेड हो गई vendor company. Earning after tax दिया है पचास लाख बीस लाख, ठीक है। नंबर ऑफ शेयर्स दिया बीस लाख दस लाख। सर क्वेश्चन नंबर कौन सा है? कोई नंबर नहीं बेटे, एग्जाम्पल। और एमपीएस दिया तीस और बीस। अब सुनना ध्यान से, what is the maximum exchange ratio accepted to the shareholder of A limited if price earning ratio is twelve. भाई साहब A limited, sir ji A limited maximum कितना शेयर्स दे सकते हैं, मैक्सिमम शेयर एक्सचेंज रेशियो कितना? एक बात है, दुनिया इधर से अर्निंग कम हो ज्यादा हो कोई दिक्कत नहीं, हमारी वेल्थ में कमी नहीं होनी चाहिए। अगर मर्जर के बाद अगर हमारी वेल्थ कम हो रही है ना तो फिर नहीं करना हमको मर्जर। इट मीन्स मैक्सिमम से मैक्सिमम हम देने को तैयार है, जितना चाहे। हमारा शेयर का प्राइस तीस रुपए से किसी भी हालत में कम नहीं होना चाहिए। अगर पोस्ट मर्जर एमपीएस तीस रुपए से कम होता है साहब तो फिर हम नहीं करना, मर्जर ही नहीं करना। मैक्सिमम तीस से कम नहीं। तो पोस्ट मर्जर ईपीएस कितना होना चाहिए, तीस, तो तीस यहाँ लिख सकते हैं। और पोस्ट मर्जर ईपीएस तो निकालना आता है ना sir, post merger EPS, post merger MPS कैसे निकालोगे? Post merger EPS into price earning ratio, ये कैसे निकलेगा? इन दोनों को जोड़ो, बीस लाख ये भी आ जाएगा और दस लाख इंटू शेयर एक्सचेंज रेशियो, ये आ गया ईपीएस इंटू करोगे प्राइस अर्निंग रेशियो तो ये आ गया। इसको सॉल्व कर लेना तो कितना आ गया, पॉइंट एट इस टू वन। मेरी बात, बात समझ में आ रही है ना? सिंपल सी बात, बात बोल रहा हूँ, सिंपल सा स्टेटमेंट। और स्टेटमेंट क्या है? स्टेटमेंट बस इतना सा है कि किसी भी हालत में मर्जर से पहले अगर मेरी कंपनी का शेयर का प्राइस तीस रुपए है तो मर्जर के बाद भी तीस से कम नहीं होना चाहिए, मैक्सिमम उतना ही हम शेयर एक्सचेंज रेशियो एक्सेप्ट कर सकते हैं। ठीक उसी तरह से We vendor company भी बोल सकती कि मिनिमम हमें कम से कम कितना चाहिए, मैक्सिमम तो जितना देना दो भाई, खुशी की बात, पर मिनिमम कम से कम हमें इतना दे देना साहब कि मर्जर से पहले जो बीस रुपए था मार्केट प्राइस, मर्जर के बाद भी हमारी कंपनी के शेयर का प्राइस बीस रुपए ही होना चाहिए। तो बस एक्स करके उसको भी निकाल लेंगे, लेकिन उसमें एक बात ध्यान देना, कंबाइन अर्निंग, अच्छा पाँच परसेंट का सिनर्जी बेनिफिट है वो देख लेना, यहाँ पाँच परसेंट का सिनर्जी बेनिफिट है वो ले लिया बीस, ये तो वैसे ही बना इक्वेशन, कोई दिक्कत नहीं है। Into price earning ratio, sir ये एक्स क्या है बेटे, ये कभी भी आप इक्विवेलेंट एमपीएस लेते हो, याद है इक्विवेलेंट मतलब सर, मतलब बेटे सीधी सी बात है कि आप यहाँ जो भी आता था एमपीएस उसको मल्टीप्लाई किससे करते थे, शेयर एक्सचेंज रेशियो से, तब वो क्या आता था बीस। बस इस इक्वेशन पे ध्यान देना, बाकी कुछ नहीं। बस आंसर आ गया पॉइंट सिक्स पे। ये कॉन्सेप्ट बच्चों को समझ में नहीं आता, पर इसमें ऐसा कुछ है नहीं, लॉजिक है, बात खत्म। इतना टाइम नहीं लगना चाहिए था मर्जर की क्लास में, MERGER AND ACQUISITION बहुत सारी चीज़ें मैंने नहीं भी करवाया है इसमें, जो मतलब रिपीट क्वेश्चन करवाने का सेंस नहीं बनता, ठीक है। ऐसा है कि अब मर्जर खत्म हुआ, इतने कर सकते हो, अभी एक दो जितना भी टाइम है उसमें आपका रिवीजन हो रहा है, और टाइम मिलेगा तो आप एक्स्ट्रा क्वेश्चंस देख सकते हो, ठीक है जी। अब जल्दी ही मिलेंगे, कुछ नए कॉन्सेप्ट लेके आऊँगा मैं, रिवीजन नहीं करूँगा, रिवीजन तो मोर देन सफिशिएंट हो गया। कुछ एक दो कॉन्सेप्ट है, कुछ नया नई चीज़, इस तरह से क्लासेस चलेगी, ठीक है। Thank you, bye bye, मिलते जल्दी मिलेंगे इस बार तो, ठीक है। Thank you so much, bye bye बेटे, ऑल द बेस्ट।